लिए जहां से वियाएं हर तरप अपने नजर जमाएं रखिए थोड़ी देर में सद्गूर्दी भग्मान का दिब्य आग्मन होगा और बड़ी सुन्दर ब्यास्पीट की सुभा को बड़ाते हुए आज पर्थम दिवस की पावन कथा का स्रिपडबान सद्गूर्दी भग मावब मौन का संद्गूर्दी पर्थम परवं हुए घर के दर्श्पीट tap के स्यवां के दर्सन करने और उन चर्नों की स्यवाह से जूड़ने का सुभबसर हमें भी प्राप्थ हो रहा है बड़ाई सुन्दर होली का पावन परवरा ऐसे में खूब धुम धाम से भक्ती और प्रेम के रंगों से सरावोर हम और आप सभी लो रहे और हमने पारस्प्रिक द्वेस भावना को त्याक करके सभी को एक साथ गले लगाया और भगवान से प्रात्ना की कि हम यूहीं निरंतर एक दूसरे के दिल में बने रहें एक दूसरे का हाथ ठाम कर चलते रहें यही वास्ता में हमें सद्गोड़े भगवान शिक्षा देते हैं आईए जैसे सद्ग सद्गोड़े भगवान के लिए इस सेबा के अनुठे दिव्य संकल्ब या संकल्ब सेबा पत के लिए जिसके माद्यम से जुड़ने का आफसर हम को और आपको मिला है आज देंतर पूरी दुनिया में गोरिगोपाल आस्रम परिवार को जाना जाता है क्योंकि उतनी करें अपने हाथों को पवित्र करें यानि कि सेबा से जोड़ें और पुन्य लावर्ज करें आईए हमारे आस्रम परिवार में 200 पिछे तरमाय हैं जिन माओं की बखुबी देख भाल और हर प्रकार की सेबा निरतर सद्गोड़े भगवान कर रहे हैं ऐसे मैं मैं कि आप भी पाउं पावन माओं की चड़ों की सिवा से जोड़ें और जोड़े ही नहीं आप स्वेम जड़ें अपनी आने वाली भावी पीडियों से पुन्यों को जोड़ करके जाएं एक ऐसा पुन्डी का व्रक्स सिधां प्रदावर में लगा करके जाएं जब तक आप रहें आपको पुण्य मिलें और आपके आने वाली भावी पीडियों को यहां से पुण्य मिलता रहें आईए मैं बात कर रहा हूं माओं की सीवा की पूरी 285 माओं की भोजन, और यहां रहने बाली 275 माओं की भोझन, प्रसादी की सीवा अब आपे अपने हाथों से खर्वा सकते हैं मैं जानता हूँ आज के समय में 70 रुपे की कोई वैल्यू नहीं है छोटे छोटे बचे पीजा बर्गर में 100, 200, 500 खर्च कर देते हैं जरा सोचिए अगर उसका सदुप्योग करेंगे और उनसे पुन्य मिलेगा टोकेना इनमाओं को वोजन प्रशाद पवाएं साथी जोडे इनमाओं की सिवा के साथ मैं गोरी कोपाल आने छेतर की पावन सिवा से हैं यहां बड़ी सुंदर और दुरलभ सिवा चकती है दुरलभ इसलिए मैं कह रहा हूं, क्योंकि यह दुरलभ संत हैं जोसी धा मरदावन में वास कर रहे हैं और केवल वासी नहीं कर रहे हैं इस पावन ब्रजभूमी में ठाकूर्दी का भधन भी कर रहे हैं ऐसे मैं मैं चाहूँगा कि ऐसे दुरलेफ संतों के दिपे संतों की दर्सन आप करें और संबब्त हो पाए तो किसी एक दिन की संपूर आने चेत्र की पावन सीवा मात्र 11000 मथ करें यहां चली वाली गउरी कुपार रसोय की दर्शन की होंगे है और प्रसाद भी आप सबने परकर करके कि मिलता, मैं चाहूंगा कि आप प्रसाद То पाया है, तो प्रसाद है कमाएं थोड़ी सी पुनि की भागीदारी आप करें थोड़ी से अच्छे काम आप करें और वह यह काम हो सकता है रसोई की पावंग सीवा में अपना हाथ आगे पटाते हुए आईए मैं चाहूँगा कि एक दिन की संपूर रसोई की सीवा आप भी अपने हाथों से करें एक मातर ऐसी दिपितम सीवा मातरी कतीस हजार रुपे की युगदान से तो होती है परन्तु हजारों लोगों को भरपेट भोजन देती है एक बार जोरदार तालिया सुन्दर सब्सक्राइब करें और गोपाल यहां जो गुर्कुल है वो निरनतर चली रहा है यहां सो से कहीं जादा निशुल के छात्र पड़ रहे हैं इस पावन गुर्कुल की सीवा के लिए जहां हमारे संस्कति संस्कारों को बचाया जा रहा है हमारी वैदिक परपार्टी को बचाया जा रहा है ऐसी पावंस सीबा से आप भी अपने आपको जोड़ सकते हैं इसो ने जिस लाइक आपको बनाया है आप अपने आपको जोड़ेंगे और नाम सोड़ेंगे उन दानभी चंदर सिंग जी गोपाल जी विष्ट आप रामनगर उत्राकंड से हैं और आपने इन सभी सीबाउं के लिए जिनके बारे में मैंने बताया दिखाया पचांस हजार एक रुपे के योगदान दिया एक बार जोड़दार ताणिया बनती है चंदर सिंग जी गोपाल विष्ट के लिए जिनोंने इतना सुंदर काम किया है और ऐसे में स्वर्गिये देवेंदर सिंग जी के नाम से दिली से उनके नाम से एक दिन की रसोई के लिए 31,000 रुपे के योगदान उनके संपूर्ट परिवार के माध्यम से दिया गया है आपके लिए भी बहुत बहुत धनीवाद इंतरावदी जी आप महावली यादव आप 31,000 रुपे विजेंदर रामचेंद यादव जी मनिस यादव मुंबई से आप भी 31,000 रुपे के योगदान दे रहे हैं आपके लिए भी बहुत बहुत धनीवाद इसी शणी में गौदान की पावन से वा से जोड़कर द्रुप्ती भाई राबत आप रायचेंद से 22,000 रुपे संजयन एक जी उडिसा से आप 21,000 रुपे गवरी देवी मागिला जी सोलां की बैंगुरू से आप 20,000 रुपे मूर्ती सिंगल जी आप बढटिंडा से 11,000 रुपे साधी सौन सौन मझी मैं तरुस आप शांपूर से 10,000 रुपे प्रतान करें संतु शाहू आप अंजोरी साओ आप 11,000 रुपे गरजा देवी जैपराइसां से 11,000 रुपे इंदरावती महाबली यादा मुंबई से 11,000 रुपे देवी करण जी मलोत्रा भीलप से 5,101 रुपे मद्वें जी बुद्भाया जी बड़तार कुद्रा से आप 25 रुपे लक्ष्मी देवी दिलिश्या आप दन करें आपके लिए भी बहुत बहुत धनिवाद इसे शनी में विक्रम स्रवन जी आनादी आनादी देवी जुनुर राहिशां से विजश्या पंच से अबढ़ा जी गुटा जी बारें इसी संणी में संगिता गिरीशंज जस्वाल आ भटकॉल महुं से आप दिश्या कि बढ़ा आप अर्जुन के आतिवारी बढ़वान भाश्य मंगान से कुर करणी विकाजी मुग्या जी पनला जी गुप्ता मुंबई से दिच्वाहन आप दान करहें अग्वार्ट रबाण याप धनवा जारकन से संजो देवी आप बिहार से 2100 पर अशनाशी बिरेंद पर चाज भी हार से राजगेर जी कस्रबाई तुकाराम जी राम रती साहु जी राजकुमारी देवी मुझापर पर बिहार से संजाजी पश्यम बंगाज स से प्रमाना जी पर दबाद से लक्षिम देवी दिली से पंच्वती दिवांगे नाप चर्दीगर से राम से देनन्द लाजी विश्चुकर्मा आप मुंबई से सची दोबी आप्सुत गुजरा से बिनोद कुमारी सोनीप से सांत कुमर्दी अमर्चिं जोत्व राइसां स सब्सक्राइब कर दे रहे हैं एक बार जोरदार तालियां प्रदीप गडपदी सावत मुंबई के लिए रहे हैं आपके लिए भी बहुत धनीवाद विद्याजी दिवांगरा है अब दन करें 11000 रुपे दिली से अब दस रुपे 11000 रुपे सुन्दर्चा योगदान दे रहे हैं यह सणी में अर्वेंद्यारब जी सुमन देवी आप मौरानीपुर जासी से आप एक लाख रुपे के योगदान सभी सिवाओं के देरें एक बार जोड़दार तानिया बंतियां के लिए सभी सिवाओं से आपने अपने आपको जोड़ा हैं वाइसी सणी में मम्ता यहत्रजी जासी से से दो हजार साथ सो दो रुपे का योगदान आप दे रहे हैं राम देश्मुक दुर्ग से आप 11,101 रुपे ने जी हमाल से सिक्की सुपे सत्यना जी भेल बाड़ा से उससा देवी अलबर से बिज़े सबनोत जी भी हार से बिज़ेश के हाता के बलारें वैसी सणी में अध जी जारकंट से 21,000 वाजे दो एक मां का आजीवन सहार बने हैं यह सदी में यस पाजी सुमंदेवी जमू से विज़ेश्चव स्रीपदी दाजी आप जारकंट जी आप 21,000 रुपे और जुन कुमारी प्रियागरा से 22,000 रुपे आप दे रहे हैं अने प्रशाजी भी हार स आज पावन कथा के साथ में यहां पोदी पाड भी बैठे और इस बार हमें कुछी हो रही हैं कि इस बार 88 वाप पोदी पाड यहां बैठा एक बार चोड़ दार तालिया है इस पावन दिपे संकल्ब के लिए 88 बार पोतिपार्ट यहां बैठा है और लगातार पूरी दुनिया से हमसे हमारे परिवारी जन जुड़ते हैं एक बार पूरा एक सो चोछट परिवारी जन हमसे जुड़ रहे हैं अपनी अनेको अनेक मंगल कामरा की पूर्थी के साथ में सिधांपरदावत से अपने आपको जोड़ते हैं और केवल जोड़ते ही नहीं सीवाओं सीवा भी करते हैं परिवारी बहुत बहुत धनी बाद आएए नाम तुरेंगे प्रमगनाम और प्रमग स्थानों से जहां से आप अपने आपको जोड़ रहे हैं जो पो टिपाट यजवान लोग यहां उपकसथ का प्रमुकःत्षानों का जो अपने आपको जोड़ रहे हैं आज की शनी में रगुबत दुरुब जी आप सर्गे तिलेश्वर जी दुरुब के नाम से पोधी पाड़ी आजबान आप बने हैं उनके नाम से यहां पार्ट करवा रहे हैं आत्मस्तांती के लिए छदीगर से आप जोड़ रहे हैं साथी सुवास कुमार सिंग जी आप से दुखल राम साओ जी आप सदीगर से नर् सिंग राय जी आप उत्तरफ्रदेश से महिश सिंगानिया आप नेपास से पोधी पाड़ी अजबान बने हैं बलके सर्बाद जी आप दिली से ग्राद जैस्वार आफ लखनों से रहाम पूर्देश्वर जी आप पंजाब से जंगेडव युनाइट अरव से पोथी पाट याजमान बने हैं और भार्तवर्श की पावन भूमी वरदावन से अपने आपको जोड रहे हैं आसा देविया भिहार से मरोधपुरवया भिहार से कमलेश नायग जी आप बिहार से पोधिबाड याजमान बने हैं अकिलेश कुमार जी कुष्वा आप उतवर्देश से उम्प्रकासा जी उसादेवी आप बिहार से राजी गौतम जी मदब्रदेश से हरेंद्री आप महिरंद्री दनेश्ट तिवारे जी कवरदा सदीशगर स से पोधिबाड याजमान बने हैं बीर्चिंग जी आप उतवर्देश से ममता से रभी कुमार जी जमू कस्मिर से सांदीदेवी बास्ते बरनबाल जी आप धारकन से नीलम जैसवाला भिकाजी रंजी प्रंजी आप बिहार से आम जोड़ रहे हैं राजन बाव अक्रबाल जी आप नई दिली से रश्याम बादुर्चिंग बरली उतवर्देश से कुमर बाई जी आप उतवर्देश से सांदीदेवी आप राई सांसे बोधिबाड याजमान बने हैं इसी शणी में बंसी प्रसाद रजाट जी आप बिहार से जस्वंती वें सुरिचन जी राणा जी आप बिहार से प्रवला जी राजबुद्य आप हैदराबाद से पोधिबाड याजमान बने हैं इसे शड़ी में वानुसाम जी देरादूंच से कविता भावरी उतवर्देश से अर्चिनाज कनौ जी आप मध्यवर्देश से अजय कुमार जी पंजाब से बने हैं बनी शिकादाजी आप ब्रण बादर र्यादव जी आप उत्तवर्देश से पोधिबाड याजमान बने हैं उपटीबाद बने आपके लिए बहुत घंवाद इसी संडी में पोतीबाद एज्मान बने हैं तान्या सिंग ढूट रहें आप नहीं दिली से कुसम बेन राजराम जी गुजराज से हरी प्रिया पड़ाज जी आप रामकुमारी पड़ल आप छदीगर से पोधिपार याजमान बने हैं इसी शनी में रागुन प्रसाद जी गामी आप नेपाज से तरुन प्रीज आप बंजाब से विजय कुमारी उत्पड़ से मुहि चतिगर्षे प्रभुस्तान या बिहार से राजी कुमार जी जैकुमार जी बागपत से प्रॉंट जी आहुजा आप नई दिली से मानकी देवी दार्जी लिंग्षे रवी संकर्जी आप जोड़ रहे हैं चतिगर्षे अनपुना राजवाड़े चतिगर्षी मिना देवी बिहार से पोधिबाट याजवान बने हैं इसी सटी में सुभाचन जी रोडा आप भरनाट से उद्वान चैजी सिकरवार आप गवाली अर्मदवर से संध्या देवी आप कानपरचे इंद्र मुकी देवी आप भिहार से पोधिबाट याज़वाड़े हैं लक्षमी कोवे बिहार से जदिनेवास माल पेंडी आप जोड़ रहे हैं साथी अनंजी मुद्गाय आप हरणा से पोधिबाट याज़वान बने हैं विसाल शिंग यादब अब उत्रप्रदेश से उनकुमारी महाजन नहिमाच अप्रदेश से वरार्ण से बैरिलाल तिवारी सिशाम जी अब उत्रप्रदेश से पोधिबाट याज़वान बने निरच कुमारी सोनकर प्रियाग्रा से कमलेश सर्मा भीमाचत से राजराम चुरसिया गुरक पर उत्रप्रदेश से मुनला जी आप दिली से रंजित पांडिया भिहार से धरंज सिंग बाउर आप हरदोई से कमला द उत्रप्रदेश से सुक्मार जी सर्मा नहीं दिली से सोरेस्टानी आप भरेना से नहरेश कुमार यरिना से शुलित कुमार बंसर राइसान से पोधिबाट याज़वान बने हैं यह जोड़े हैं रमेश कुमार पाड़ी आप छदी गष्य संजु देवी सदिश कुमार राजाबजी पोधिबाट याज़वान बने हैं इसने गोयल आप जमुक कस्वीर से फोल्चन जी सौनी पतरना से बविताराणी आप नई दिली से सोर्जी सिंधी आप हिमाचल प्रदेश से जुड़ रहे हैं राकेश यादव जी आम दिली से जुदका दे आप धरकंट से से क्रिष्णा जी सत्पाज जी आप हरणा से दिनेश चौधी कोलकाता पश्यम बंगाल से स्याम सुन्दर जी आप गाजियाबाद उत्तर प्रदेश से हैं अजय कुमार मुहंती आप सब्रिवार जोड़े हैं गणेश चौधरी आप बिहार से जगदिश कुमारी गोजदा स्री धाम प्रदाव से जोड़ा पावन से जोड़ा और पुर्ण ने लावर्जित किया है ऐसे सभी पोती पाड़ी यजमान परिवारों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद एक बार फिर से चलेंगे उसी पावार स्टेडी में जहां दानवीर महापुर्षों के हम नाम सु लेंगे जीनों अपनी योगदान के हां तकि बढ़ाएं इतना सुन्दर सुफ कारे किया है तो क्यों ना इनकी नाम का हिस्मन करें ताकि इनकी नाम को सुन्दे मात्र से हमें भी पुनि मिल जाए अगर आप सामर्त वाने हैं और भाव आपका जाग जाए तो ऐसे में में कहूंगा कि आप भी चूके नहीं इन पावंस सीबां से जोड़ना और पुनिक कमाना उसी शेड़ी में रुकमणी जी आप छती गड़ सी कुमार जी आप प्यागरा से 22 रुपे अनली प्रथाज जी बिहार से किसुपे डागर प्रशाजी प्रदान आप सदी गड़ से सवर समले स्तुरी किरतन मंडी सदी गड़ से विज़ेश रामशन साजी नेपाल से सितर रमशनी जपराइस्थां से पांट रुपे लेकरा जी दिली से आख तर्शेट दिली से राजी बिहार जी भी वाजवि कानपट से किसुपे मोंनलाजी दिली से बल्लाम चौट से जब मढब शेकेशन गंश थाःट कर बांकी वहर जी इगिनाव्से 11 जुपी का योगदान दिया गया है इसी सभी में नीतु जी आप भिहार से ब पंजाब से क्यामत रुपी गुरक पर से 22,000 रुपी का योगदान दे रहे हैं इसे शनी में गुरक नाजी गुरक पर से साथी असो किया तब यू नाव से बिचेश से रिनुदेवी जौनपर से गुफ्तदान के रुपे बलराम जी शीलाब आसम से आप 50 रुपी निलम देवी हिमाचल से बिचेश से जगदेव जी इमाचल से बिचेश से क्या हाथ आगे बढ़ा रहे हैं आमके लिए बहुत बहुत धनीबाद शीदराम्ती प्रेम्रता जी ब्लास्पुर्ट से रसोई के बिचेश के बलारी आपके लिए भी बहुत बहुत धनीबाद इसे सीह बें अंलिल स्र्माघी गजीवास से गयाराज हमला जी गवता तर्भंगा विःवार से 26 आप प्रताफ़ गर्षे सथ्यवका प्रताब गर्षे आशक कीश्थ क्रताफ़एश जेट्रल गर्ंडेंप oui सबस्क्राइब न हार 20 रुपे सभड़ रुपे सेनी मुझपर्प्र भिभार्प प्रुपे से बिहार गर्दाप गट राज कुमार्जी आसम से भिभिक कुमार्जी परिषी चन्दा देवी पटना भिहार से किस रूप बिकरमति पर प्रफ़ा लाप चतिगर से और विम्ला देवी वासलिव गुरुकपर से 55001 रुपे दे रहें आपके लिए भी बहुत धनीवाद यसी शनी में नीलम दिविजी आप जम्मु से आप बिशे से बुदान करें सुबद्रा भुनकर आप चिंदबडा से 201 रुपे कौसिला जी दिली से आप बिशे से बंगुला जी के वड़ आप बिशे से मायदेवी अधरपदी सुबाराम जी आगरा से 5005 रुपे का योगदान दे रहे है इसी सणी में पंजाब से गुद्दान 2,051 रुपे दे रहे हैं साथी कांगला से 21 रुपे गुद्दान सुचीला पड़ली आप 3100 रुपे आप दे रहे हैं अन्न छेत्र की पावंग से बंग के लिए साथी राम भाई पहला जी सदीगर से बिशे देव सिंजी अजारकन स सुचिला कुक्रेज दिली से बिशेश्चा शुकबदी पलबाद से बिशेश्चा सांधी चोद्री आप चादीगर सी किसुपे रजनी रस्तोगी राय बड़ली से बिशेश्चा कुमारी कर्णा से क्यावंग सुपे शामसुंदर तरवेदी उन आप से आप 10,000 रुपे श सालोगी कप्ता 4,100 रुपे और चेत्रों की बावन से बिशेश्चा शुपे राजावेदी आप चत्रों रुपे शिप शिप शिर्ण जी आप फिर दबाद से बीस दरवे निहर्चंती बंसलाब दिली से बिशेश्चा सो मांदेवी शी मांदेवी आजकुमान की गया विह पांच जार एक सो रुपे दे रहे हैं पूज आवासने अली गार से आम दस जार रुपे साहरी परमार मुंबई से आप बेजस्टा राजकोवानी हिरनाद गर से बिशेच्टा सांधी बाइच शंद्राका सब्रीवार राइपोट से दोजार रुपे गौरी वर्माजी से पांच जार एक सुरुपे आम दे रहे हैं असो ग्रावाजी कानपूर से बिशेच्टा रुपे साथी बरपाई देवी पानीपस से पांच जार रुपे अने च्छेतरी बावंस से बगली मनो जी पानीपस से बिक्रम कुमारी लुद्याना पंजाब से ब्रजरानी देवी सब्सक्राइब आप दन करें को चली सब्सक्राइब अधरी इंदौर से गोपालदाजी संदोस राणी सब परिवाल लुद्यान बंजा आप से कम श्याम डॉक्तर प्लाइब आप मुराद गंज औरिया से 11 रुपी के योगदान दे रहें आपके लिए भी बहुत आंता देवी सतेंद्र केसरी जारकंट शेयां बढ़े से स्वरेंज जी तो भी आप गॉंडा से आप बिज़ेश्च पतान करें स्वरतन जोती गॉंडा सी भी जबारी आपके लिए बहुत धनीवाद शुबाद आपके लिए बहुत धनीवाद जोतें रावच जी आप आपके लिए बहुत बहुत धनीवाद इसी शनी में अने चेत्र की पावं से बगली अब्देश कुमार गौतम आप 11,000 रुपे श्रीमरी चंद्राफदी से नी दिली से आप 11,000 रुपे शुड़के दुकाव नेसाल जी की शुमदी में 20 में साथ के द्वारा 11,000 रुपे क गोंजासिंजी चंदीगाट से 10,000 रुपे सितलाजी गुपता प्लासपुर चंदीगाट से आप भिज़े साइक रुपे 11,000 रुपे रमा बंसल प्रश्यम बंगा से 6,500 रुपे वंदर नाशींजी सौन बदर से 51,000 रुपे समय ठाकोची बुरान पर से 50,000 रुपे विका क्यामस्त रुपे आप नातू लाल जी नागरबरन राहिसां से क्यामस्त रुपे मंगल देव जी आप गजवरें गोली प्रश्यम बंगाट से आप 8,000 रुपे कामेश्व मैतब विहार्ट से आप 5,100 रुपे स्वरी अंकित कुमार जी बगत के नाम से 50,000 रुपे गुजर साजी बिहार से 2,100 रुपे का योगदान दे रहे हैं इसे शणी में 2100 रुपे दिवक कुमार ठागुर गंगा देवी दिलिश्यां बिचल से हरी नाम से पाला बिचल से तोची सांपरे मंगली से 2,300 क्यामर रुपे दे रहे हैं आपके लिए भी बहुत बधनीबार विनोत से राजेंट प्रसाद सुकला अब दिलिश्यां अन्यमिका साहुजी राजेंट गाउं से मारकांडे दोवी बानुमति दिविया आप दे रहे हैं गड़ से सब्सक्राइब दे रहे हैं आपके लिए भी बहुत बहुत धनीबाद इसे शनी में श्यमा देभी जलाल रतंजी जलाल आप दिली से 31 मनुकुमा शितामनी भिहार से बिजेश्य के हाथ आगी बढ़ा रहें एक बार जोड़ दार्तानिया सभी दानवी महापुर्शों के ल चल रही है और वास्ता में बड़ी खुशी होती है हम जिसके निवेत जिसके नाम से जो काम करते हैं वह सार्तक होता है एक बार जोड़दार तालिया सद्गुर्दे भगबान के लिए जिनकी थोड़ी दिर में उपसित होने जा रही है आज मैं आपकी आँखे देख रहा ह है आज गुरदे भगबान आने में तो उससे पहले पावं सिवाओं के बारे में हम जान पारें इतना अच्छा समय हमें मिला है एक बार जोड़दार तालियां तो वजाई उनके लिए जिनके नाम बोलते होए आज पूरा आधा घंटा हो गया इतनी जादा संख्या में मेर करें चड़ों की सिवा करें और आप इन माओं का क्यों ना किसी एक मा का सहारा बन जाएं 275 माओं की यहां सिवा होती है वो माएं जिनको सताने वाले रुनाने वाले ठुकराने वाले कोई और नहीं बलकि उनकी सगी उलादें वो सगी बच्चे वो सगा खून जिन्होंने स हारा देने की बजाएं उनका हाथ थामने के बजाए हाथ बकड़कर उनमाओं को घरसे बाहर निकाल दिया कहने को बड़ी पीडाहि इन माओं की जीवन में इन सब्दों में लेकिन कहते हैं कि जो समझता है वही जानता है कि दर्द कितना होता है जब अपना अपना ही घर से अपना ही कोई निकाले आए इस पीड़ा को समझने में सद्गुड़ भगबान तैनाने पूरा प्यास किया और माओं को पीड़ा को दूर किया और आस हमारे आश्रम में में 257 माइं रहें और वास्ताम में हमें उनके चड़ों कि सेबा करतोई नहीं यह परहाई हैं किसी भी जाती की पो किसी भी धर्म की हो किसी भी मजभ किसी भी पंत्त की हो हर मा को यहां मा के रूप में पूजा जाता है बड़ाइ संदर गौरीकोपल आसरम यह मंदिर है जहां पूजा भी माहों की हो Titter ऑफी दो पैल तर्ट बहुतीikle प्रतिक्षा के साथ में चाहूंगा कि आपका मन बटा रहे सेवाओं से आप जुड़े रहें जब तक सब्सक्राइब आएं तब तक ऐसा आपको लगे नहीं अकेला बन तो आईए सेवाओं में बापस चलेंगे बड़ी सुन्दर पावंस सेवा हैं माओं की सेवा आपने सब का नास होता है क्योंकि इनमाओं की सेवा कोई और नहीं कर रहा विहारी जीकरूप में हम और आप सब लोग करें और पूझे सद्वर्य भगबान कर रहे हैं ऐसे में मैं चाहूंगा कि आप भी इनमाओं का सहारा बने मात्र 21,000 रुपी के चोड़ेश युक्दान से जड़ रगवीर याद रखिए जैसे पंच्चियों के पीने से नदी का जल नहीं घड़ता वैसे ही दान देने से धन नहीं घड़ता बल की धन बढ़ता है यह गलत फेमी हमें रहती है कि अगर हम दान देंगे तो धन कर्च हो जाएगा मेरे भाई धन कर्च नहीं होता हो पैसा भल का सहारा बनें इस परिवार का हिस्सा बनें जो आश्रम परिवाद यहां निरंतर कारी कर रहा है 255 माएं हैं और पूरे दुनिया से अलग-अलग राज्यों से अलग-अलग सभिता से अलग-अलग परिवेश से यहां माएं रह रही हैं सभी को एक समान प्यार यहां मिलता ह से वावा होती है ऐसे में मांव की लिए स्वा अपने आफ को जोड़ सके हैं और बड़ी सुन्दर शेबा यहां गौरि कोपाल अनुच Edra की रूप में आपको देखने को मिलती आपने दर्शन भी होंगे सुबह लोग जो आते हैं अपनी आगों से देखते हैं यहीं परिक्रमा मार्क परसाद कोड़े भगवान अन्चेटर की पावं सीवा करते हैं अन्दान की कोई सीमा नहीं है जो जितना चाहे उतना ले सकता है भरपेट भूजन लेकरके जाता है निसुल्क भूजन दिया जात कितना सुन्दरकारी हमारे सत्वड़ीं भगवान कर रहे हैं तो क्यों न जुड़ें उनके साथ में क्यों न करें सिवाएं। इसे के साथ में कहते हैं कि अन्न दानम समंदानम न भूतो न भवश्यती अन्न जैसा दान अन्न जैसा महादान न कभी भूत काल में हो सकता है न कभी वर्तिमान काल में हो सकता है क्योंकि अन्न दान वो दान होता है जो जीवन दान देने के समान होता है याद रखिए ये जो स तो लगता है कि जैसे हमने किसी को जीवन दान दिया है तो सोचिए कितना अच्छा कार्य हम करते हैं वो लोग करते हैं जो अन्यदान करते हैं मैं especially उन से कहना चाहूंगा कि आप एक बार विंदावन के आकर के देखें आप यह देखें अनवब करें कि हम जो बता रहे हैं हम जो दिखा रहे हैं वह वास्तम में सही भी है या नहीं है ऐसे में जब आप यहां आएंगे अपनी आखों से आप देखेंगे तो आप यह उसे करें जहां मातर 31,000 रुपी के छोटी शुगदान से ही हजारों लोगों को प्रशादी पवाने का स्वबसर हमें मिलता है जरा सोची जब हम प्रशादी करते हैं तो क्रत्नी प्रप्ति हमें होती है हमारी आत्मा से हमारे दिल से आशीर बाद निकलता है जब एक साथ आ अपने आपको तो जोड़ें और भी लोगों को जोड़ें तो कि कहते हैं कि पुन्य जोड़ने से बढ़ता है पाप बांटने से घट जाता है जब आप पाप को किसी दूसरे को बताते हैं तो वो कम हो जाता है और पुन्य जब आप औरों को जोड़ते हैं तो पुन्य बढ से रसोई की पावंद सिवा के साथ में बड़ी सुंदर सिवा यहां गौरी कोपाल गौसाला में गौमाताओं की हो रही है एक से एक सुंदर गौमाता यहां यहां गौरी कोपाल गौसाला में रहे करते हैं कि गौतान की पव्माता की सिवा जॆता करें और साथी यहां गौमता के लिए हाराचारा एस़ी पावन पवित्र भूमी के रुπαर को यहां ली जा रही है की जा रही है एस़ी पावन पवित्र भूमी का आप भी दान कर सकते हैं और भूमी दान की पावन सिभा से आप अपने आपको जोड़ सकते हैं देखिए सद्गुर्द भगबान अपने हादों से यहां गौदान करवा रहे हैं कितना सुंदर यह कारे है जो सद्गुर्द भगबान स्वेम अपने हादों से करवा रहे हैं ऐसे में मैं चाहूंगा कि गौधान की पावन सिभा से गौतरन की पावन भूमी से जहां इन गौमाताओं के लिए हराचारा उगाए जाएगा ऐसी पावन पवित्र भूमी की सिभा से आप अपने आपको जोड़ें इसी के साथ में गौमाताओं की सिभा के साथ में यहां बड़ी सुन्दर सीवा इन गौमाताओं के लिए हरे चारिक रूप में आप कर सकते हैं। आप इन गौमाताओं के लिए आप बिनोला, खल, आप हराचारा, इत्यादी आप अपनी योगदान के हाँ तक बढ़ात होएं। गौद इत्यादी इन गौमाताओं के लिए परदान कर सकते हैं और अपना नाम लिखाते होएं पुन्य की प्राप्ति कर सकते हैं। इसे के साथ में यहां एक और बड़ी सुन्दर अति पावन महतपुर सीवा तुलादान की सीवा चल रही है। तुलादान करने से कहते हैं बड़ाई सुन्दर पावन पुन्य मिलता है। तुलादान की पावन सीवा से जोड़कर आप अपने बजन के हिसाब से गौमताओं के लिए हरा चारा यहां चलने बाले आने छेतर की पावन सीवा के लिए खादिशा मगरी जैसे कि आप आटा दाल चावल चीनी नमक इत्यादी मिठाई पंचमेवा जो भी आप तुलादान की सीवा करना चाहें तुलादान की पावन सीवा से जोड़कर करके आप यह पावन पुनीत कारी भी अपने हाथों से कर सकते हैं वो भी यहीं गौरी गोपाल आश्रम में इसे के साथ में गौ आन्यत्र और विष्ट सीवाओं के साथ में आप चलेंगे पावन निर्माणकारी के ओर जो यहां निरंतर हो रहा है आपने देखा योगा बड़ाई सुंदन आस्रम जिसके आप यहां बेस्मेंट में बैटकर के कता सुन रहे हैं बड़ाई सुंदर आस्रम का दिव निर्म है जहां सेबा भी माओं के होगी पूजा भी माओं के होगी ऐसे दिबतम कार से जुड़ कर आप भी इस नीरमान कारे में एक अहूती अपने हादों की लगा सकते हैं पुने कमाने के लिए अगर आप एक इट लगाने लाइक है तो एक इट लगाएं मैं चाहूंगा कि इस दिप में निर्वान कार्ट से आप भी अपने आपको जोड़ें आईए इसी के साथ में अगर आप सामरतवानें तो आप एक कवरा मातर पांच लाग रुपे के युगदान से संपूर इन माओं के लिए बरवा सकते हैं संपूर कवरा जहां माएं रहेंगी और आपके और हमारे ना रहने पर भी जब यहां माएं रहेंगी सेवा होगी तो उससे पुन्य की प्राफ्ति हमें निरंतर होती रहेगी ऐसे में मैं चाहूंगा कि आप यहां एक कवरा अगर सामरतवानें तो इन माओं के लिए अपने नाम से अपने बच्चों के नाम से पूर्वद्यों के नाम से बनवाएं और आप पुनी की प्राफ्ति करें इसी के साथ में आप यह नहीं कर पारें कोई बात नहीं आप किसी एक कवरे की शत के लिए मातर ग्यावन हजार रुपे अपने आपको जोड़ सकते हैं मातर ग्यावन हजार रुपे की यगदान से एक सुन्दर सी चत की विवस्ता इन माओं के सिर पे आप इस आश्रम में करवा सकते हैं इसी के साथ में बड़ी सुन्दर पावन और भी सिवा जैसे की गुर्कुल की पावन सिवा यहां बड़ी सुन्दर पावन गुर्कुल की सिवा चल रही है और एक वर्स यहां चोने सिख्षक ग्रहन की एक बार जोरदार तालिया सद्गुर्जे भगबान के लिए इस पावन गुर्कुल के लिए जहां निरंतर अपनी संस्कति की बचाप के लिए अपने संस्कारों की बचाप के लिए यहां ऐसे योगी बच्चे ऐसे योगी छात्र तयार किये जा रह करते हैं तो आईए एक साल संपनता की खुशी में अब यहां दूसरी वर्स का पाट एक्रम शुरू होने बाला है जुलाई से ऐसे में मैं चाहूंगा कि गुर्कुल की पावंस्टीबास से अगर आम जुड़ने लाइक हैं तो आम जुड़ें अगर आप इक पाट साला कक्ष संपूर बनवा सकते हैं तो एक पाट साला कक्ष बनवाएं इन विद्यारति गणों के लिए आप जो भी विवस्ता करने लाइक है पठन पाठन की शामगरी आप इनके लिए ब्लैक बोर देना चाहें चाहां खडिया जो भी जिस योग की देने लाइक हैं आप इनके लिए विश्तर दे सकते हैं इन चात्रों के लिए भूजन प्रशादिक विवस्ता कर सकते हैं आप जिस लाइक हैं उस सीवा से जोड़कर के आप अपने आपको जोड़ सकते हैं आई यह मैं तो यही कहूंगा कि अपने लिए ना सही अपने समाच के लिए सही अपने राष्ट के कलें इसे के साथ में और ब्रामणों को आवहान करते सभी का वरंड करते हुए और पुदिए कि जितने भी पोतिपाट याजमान परिवाट जोड़े उन सब की मंगल कामनाओं की पूरती यहां से सदोड़े भगवान के माध्यम से प्रात्थना के बल के माध्यम से हो सके आईए मैं चाहूंगा कि इस बार जो भी छूट गए जिनका पोतिपाट नहीं बैट पाया वह आ करेंगे लेकिन नाम रोशन अपने मात्र भासा का करेंगे एक बार जोड़दार तालियां बंती है पावन कारी के लिए जिस कारी से जुड़ने का स्वपसर हमें मिल रहा है आईए मैं चाहूंगा कि थोड़ी सी उदासी आपकी दूर की जाए एक प्यारे से भजन के साथ म हमारे अंकेत भाईया शुक्दे भाईया एक प्यारा सा भजन सुराएंगे और हो सकता है कि उसी छण में सट्वली भगवान का आगमन हो जाए एक बार जोड़दार तालिया हमारी पूरी संगी टीम के लिए आईए एक मदर से भजन के साथ में अपने मन और वानी को पवि हरी लाले की जए हो सकी सपनी में हो सकी सपनी में कैनों की बात हो गए हो साबर से मेरी मुलाकत हो गए ताली ताली जए हो जए हो जड़े मस्कील साथ ताली से बगते हुए हो सकी सपनी में है हो सकी सपनी में कैनों की बात हो गए सकी सपनी में कैनों की बात हो गए हाँ साबर से मेरी मुलाकत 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 हो गए हो मैं तो कहरी नहीं दिल में सोय रही उस प्यारे के सपनों में खोय रही थी सकी कैसे है हो सकी कैसे बताओ कर आमात हो गए सकी कैसे बताओ कर आमात हो गए हाँ साबर से मेरी मुलाकत हो गए हाँ साबर से मेरी मुलाकत हो गए मुलाकत हो गए हो थीरे थीरे वो पास मेरे आने लगा मुझ बिरहन को दिल से लगाने लगा मुझ बिरहन को दिल से लगाने लगा हो मेरी अखियों से हो मेरी अखियों से असकी की बरसात हो गए हाँ साबर से मेरी मुलाकत हो गए हाँ साबर से मेरी मुलाकत हो गए हाँ हाँ हो अपने साजन की पगली दिवानी हुई हम भगतों पी ऐसी कहानी हुई हम भगतों पी ऐसी कहानी हुई मिली उसकी जलकिये सौबात हो गई हाँ साबर जे मेरी मुलाकात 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 हो गई कि अपर जोरदार तानिया हमारी पुरी टेम के लिए बड़ाई सुंदर बजन सुनाया और थोड़ी देर में सद्गुर्द्य भगवान का आगवन होने जा रहा है बड़ाई सुंदर आपका सब्रहा और कहते हैं कि सब्रकरो तो फल मिलता है आज नहीं तो कल मिलता है और जि देखना जो आप इंतजार कर रहे हैं जो प्रतिक्षा की घड़ी का आपको इंतजार है वह इतनी सुखद होने वाली है आपने अपने जीवन में कभी सोचा नहीं होगा यह सर्प्राइज है आप लोगों के लिए पताया नहीं जाएगा थोड़ी देर में जो होने बाला है वास समय आपकी आँखों के लिए बड़ा सुखद और आनंद दायक रहेगा क्योंकि आज सद्गोरी भगबान किस बिलम के कारण यहां आ रहे हैं बिलम से वो आप खुद देखेंगे तो सब भूल जाएंगे अपनी पीड़ा अपनी ठकान तो थोड़ा सा और इंतजार थ अश्के बाद में सद्गोरी भगबान का दिव्यत दर्शन हम और आप सब लोग करेंगे आए तब तक सद्गोरी भगबान आए एक बार फिर से जूमेंगे मस्ती में इस वार हमारे सुखद भहिया के लिए एक बार जोड़दार तालियां सुन्दर से बदन के लिए अरे रंग पाको सवरिया तारी गए औरी अरे तारी गए औरी तारी गए औरी पिहार जी का रंग किसको किसको पढ़ा है जरा हांद ख़ड़े करके बताएंगे सबी रंगे हुए है और जिनको नासना है जिरा जूनकते लिए अरे तारी कयो तारी कयो तारी कयो औरी तार गए औरी रंग पाको रंगे पाको सवरिया तार गई ओरी रगबाको सवरिया सेखो सारी सेरस रंगी जरितारी सारी सेरस रंगी जरितारी हर पिचकारी हर पिचकारी मार गई ओरी तार गई ओरी रंगे बाको सवरिया तार गई ओरी ओरी रंगे बाको सवरिया तार गई ओरी जरितारी सबी अपने सार पर खड़ो जाएंगे गुरुदेव हाँ वल्गन है गुरुदेव अभी रंगन है गुरुदेव सवागत है गुरुदेव आपका सवागत है गुरुदेव हाँ प्रभ्म शरूपा साथी सरूपा भक्ती सरूपा है गुरुदेव सवागत है गुरुदेव आपका सवागत है गुरुदेव अभी नंडन है गुरुदेव सवागत है गुरुदेव आपका स्वागत है गुरुदेश बोलिया बागेश्वर धाम की सद्गुरुदेव भगवान की बोलिया गौरी गोपाल भगवान की स्री बागेश्वर धाम की पूज्य महराज जी की पूज्य स्री महराज जी के साथ हाई सभी भक्तों की इंद्रेश भईया की भईया धिरेंद्र भईया की आप सभी भक्तों की आज हमारे बीच में भगवान के ही स्वरूप में अतिथी देवो भव इसलिए हमारे आहां अतिथी की रूप में आज भगवान इस रूप में कि आज कि सबी लोग बैढ़ जाएं बैढ़ जाएं प्रहं dalam से सब बढ़ जाएं ए एप सब लोग अच्छा संति से बैढ़ जाएं आज मैया बैढ़ जाओ आज हमारे बीच में महराजी आये हैं महराजी को जल्दी ही जाना है इसलिए दो शब्द महराजी की दिब्यवाणी से स्रवन कर लेंगे पूज इंद्रेश भही अपनी वाणी हम तक पहुचाएंगे और सुन्दर हम उनकी दिप्यवाणी को दो मिनट सुनके फिर पूज महराजी को श्रवन करेंगे एक मिनट पुलो व्रिंदावन विहारी लाल की गौरी गोपाल भगवान की सबसंतन की व्रिंदावन धाम की जै जै श्री रादेव परम आनंद काज लक्षन यहां दर्शन हो रहा है हमारे परम पूजनिय श्री अनिरुद्धाचारे जी महराज के गौरी गोपाल आश्रम में आज पुना आने का अवसर हुआ और आज व्रिंदावन की भूमी पर साक्षाद श्री हनुमान जी के यह रूप में हमारे बागेश्वर धाम सरकार पधारे हैं उनका ब्रजवासी होने के नाते बहुत बहुत अविनन्दन खूब खूब स्वागत जादा बोलने का अवकाश नहीं है आप सब लोग कथा श्रवन करने के लिए यहां बैठे हैं बस आप सब लोगों को बारं बार अब होली तो निकल गई है पर वास्तम अब लग रही है रंग विरंगी से होली होली तो अब लग रही है कि यहां ऐसे महापुरुष पधारे हैं तो ऐसे पावन होली उत्सव कि आप सब को खूब खूब बधाई हो खूब बधाई हो अब महाराज जी दो शब्द कहें फिर आप लोग कथा श्रवन करेंगे जैश्री कृष्णी श्री राम नमा गुरुब्यो गुरुपादुकाभ्यो नमा परिभ्या परपादुकाभ्या आचार्शित्यस्वरपादुकाभ्यो संत बड़े परमार्थी भेश धरे अवधूत राम नाम को गुला फेके भाग जाएं सब भूत डले रहो दरबार में कहां बाके विहारी के दरबार में डले रहो दरबार में धक्का मुक्का धनी के खाओ एक दिने सा आएगा तो महिं धनी हो जाओ गुलो ब्रंदावन विहारी लाल की श्री के सोरी जू की गोरी गोपाल धाम की परम पूझ श्री संत जनों की जगत गुरू भगवान की स्री शितार आमनाम भगवान की हमारे अगल भगल भगवान की क्रपा से दो दो अनुज खड़े हैं एक तरब से आप हमें सुरक्षत किये हैं दूसरे तरब से आप सुरक्षत किये हैं फिर भी कुर्ता फटते फटते बचा है हमारे प्रिय अनुज बाग देवी शरश्वती के बड़े ही अद्वुद करपा पात्र और स्री धाम ब्रंदाबन के कथा ब्यासों में शिर मौरी के रूप में जने जाना जाता पुझ निये पिता जी स्री ठाकर जी के सुपुत्र हमारे दक्षिन भाग में अनुज आचारे पुझ शरी इंद्रे सुपाद्याय जी है आपके उपर स्रश्वती की बड़ी करपा है और बाम भाग में गौरी गोपाल धाम के द्वारा पूरे विश्व को एक नई क्रांती से जोडने बाले और कथा ब्यासों में एक नई लकीर को खीचने बाले ब्रद्धों के समान को बढ़ाने बाले और अनपूर्णा माता की करपा से भूंके के वो भोजन प्यासे को पानी अब्रज की रज और ठाकुर जी ब्रंदावन की रजधानी में बास कर रहे है ऐसे हमारे अनुज जिनके उपर ठाकुर जी की बड़ी करपा और आप लोगों के बड़े ही चहेते लाड़ ले आचार पुज श्री अनुद्धा चार जी महराज जी हमारा सोभाग है कि हमको स्रीधाम ब्रंदावन आने का मोका मिला सब संतों के दर्शन मिले और गौरी गोपाल की दिब सेवा देखने का दर्शन करने का सोभाग मिला सामने से यहां तक आने में ऐसा लगा जैसे चौदा साल का बनबास कट गया हो लेकिन आप सब का भाव बर्ज के प्रती ठाकुर जी के प्रती जो है बड़ा अदुबत है आज प्रवचन का बिसे नहीं है अपितु आगामी हमें यात्रा पर जाना है पर दो सब्द में हम इतना ही कहेंगे कथा के द्वारा तो सब ने समझाया पर कथाकार वही है जो चरित्र निर्माड करके दुनिया को सिखा सके चित्र के द्वारा तो बहुत लोगों ने समझाया पर चरित्र के द्वारा तो कुछ-कुछ महापुरस ही समझा सकते हैं ऐसे स्रीधाम ब्रंदावन में गौरी गोपाल आस्रम में हम आये हैं और यहां आकर बड़ी आत्मन भूती हुई बड़ा अद्भुत लगा कि हमारे प्रिय ऐसी सेबा कर रहे हैं जो निश्यत रूप से जन मानस के लिए एक नई क्रांती है हनमांगी करें बालाजी करें सन्यासी बाबा करें इनको काउ की नजर ना लगें एसी सन्यासी बाबा कर पाकरें और इस मंच से एक ही बात कहेंगे बहुत ही जल्दी स्रीधाम ब्रंदाबन के 20 किलो मीटर के छेत्र से मास मंदरा का विक्रे पूर्टया बंद हो जाना चाहिए क्योंकि ब्रजबासी हमारी आत्मा है ब्रजबासी हमारे प्रान है हमारे पूज मलूक पीठबाले महराजी कहते हैं कि कोई भी ब्रजबासी तुमको सुईकार कर ले तो ये समझना साक्षात बांके बिहारी ने तुमको अपना बना लिया है ये हमारा सोभाग है कि हमको ब्रजबासीों का लाड आसिरबाद उनका इसने ममत पुजनी पिताजी सिरी ठाकुर जी का असिरबाद सम महाफुर्षों का मिलता है तो हम प्रिये जनों से यही प्रातना करेंगे आप ब्रिज में तो आए हो कथा सुनने आए दर्सन करने आए पर हमारी यही प्रातना है इस कथा को अपने जीवन में चरित्र में उतार कर और ब्रिंदावन के लिए एक मांग जरूर करना सीक्रती सीक्र ब्रिज धाम से मास मंदरा का विक्रय बंद हो जाना चाहिए और ऐसे चो साब भी हमारे बड़े ही लाडले हैं आनंद साही जी बाला जी के बड़े ही क्रपा पात्र हैं इनको भी हम कहेंगे कि अगर ऐसे कुछ दिखें तो आप तो प्रशासन हैं निश्चत रूप से भारत कानून विवस्ता पर चल रहा और हम कानून के अंतरगत ही जीना चाहते हैं तो हम ब्रिजबासियों के लिए बहुत ही जल्दी ठाकुर जी तो मतुरा में ब्राजमान होने ही बाले हैं त्रेता यूग आ गया अब द्वापर भी आने बाला है यह भारत बाबर का नहीं रगुबर का है तो मतुरा में हमारे जेश्ट ब्राता स्री पुझ श्री देवकी नंदन ठाकुर जी अनबरत कृष्ण जनम भूमी के लिए क्रांती खड़ी कर रहे हैं बहुत ही जल्दी सभी बर्जवासी ठाकुर जी को तो बराजमान करवाएंगे पर गौरी गोपाल के मंच से एक काम जरूर होना चाहिए स्री धाम ब्रिंदावन के मास मंद्रा बिक्रे पर पूर्टया रोक लगनी चाहिए कौन कौन ऐसा चाहता है पक्का अरे जोरसं तो बोलो जो नहीं चाहता है उसका क्या जो बेंचने बाले है उनकी ठटली इसी के साथ गोरी गोपाल धाम की बागे सर धाम की बागे बिहारी लाल की गोरी गोपाल धाम के पागलन की अरे पागलो सीता राम जोर से वोलो सीता राम सीता राम आप लोग बढ़िया कथा सुनो, हम अपने अनुज को बढ़िया कथा पर ब्राजमान करवा रहे, इनको काव की नजर ना लगे, इनके सभी कामों में सहयोग करो, सब लोग कथा सुनो, माताओं को भी मिलो, हम मिले, बहुत आनन दाया, माताओं ने बताया, एक माता जी बोली गुर्यूजी हमें तो यहां खाने को इठिली भी मिलती है और नहीं का माता जी इठिली क्या है बुले वो चावलन की नहीं बनाता अरे हमका इडिली अब हम कथा प्रारम करवा देते हैं और हम ले रहे हैं बिदा दुबारा कभी आभी खूप प्रवचन सुना भी चंताने करो बोलना पड़ेगा गौरी गौपाल धाम की गौरी गौपाल धाम की हम तो बाला जी के बाला जी गौलिया स्वामे जी सरकार की महराजी का बहुत बहुत बंदन अभिनंदन आप आए अपनी चरण रज हमें प्रदान आपके माध्यम से आपने कराया हम क्रितार्च हुए आपकी चरण रज से आपके दर्शन से पूझ इंद्रेश भहिया जी के चरण रज पूझ महराजी की चरण रज से हम क्रितार्च हुए आपका बहुत-बहुत स्वागत बंदन अभिनंदन बोलिये बाके विहारी लाल की जै गौरी गुपाल भगवान की जै बागे इस्वर धामे की जै स्री राम जै राम जै जै राम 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 स्री राम जै राम स्री राम जै राम जै जै राम स्री राम जे राम जे जे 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 राम स्री राम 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 जे राम स्रिभागवत भगवान की है आरती पापियों को पाप से है तारती पापियों को पाप से है ताहरती ये अमर ग्रंत ये मों की पंक ये बच्चव में दिराला अब जोती जगाने वाला हरी नाम यही हरी रान यही जग के मंगल की आरती पापियों को पाप से है ताहरती भगवत भगवान की है आरती पापियों को पाप से है ताहरती ये सांदिगित पावन पुनीत पापों को बिताने वाला हरी दर्स कराने वाला है ये सुक गरनी ये लुक हरनी त्रीमत सूदन की आरती पापियों को पाप से है तारती भागवत भगवान की है आरती पापियों को पाप से है तारती ये मधुर बोल जगपंत कोल सन्मार्ग दिखाने वाला अभी की को बनाने वाला स्री रौन यही घनशान यही रभु के महिमा की आरती पापियों को पाप से है तारती भाहत मत भजवाल की है आहरती पापियों को पाप से है तारती करपूर गौरं धर्वावकारं संजार सारं वजगेंद्रहारं सदावसंगं अधियार वेद्ध पवंपवानी सैथम्टामामी अधियार वेद्ध पवंपवानी सैथम्टामामी ओप जयन सेथिली गणंपस्पाइदे वादि मनमारुक्या था अंतुन मंत्र पस्पांजर हुं ना सुपनी इथा गालुग भवानी जबस्पांजलर मया दित्त ग्रिहान प्रमेश्परा सिर प्राण परसोत्तमान महं अधियार विहारि लाल की जयन सभी लगविराजवन हो जाएंगे अपने इस्तान पर भूजे सदोर भगवान असन प्रिवेश करेंगे आज की दुपे पढ़ी सुंदर पावन कथा के सभी लगवार दोना हाथ उठागवले भाव से मेरे साथ बोले राधेर अब आएज की पावन कथा में प्रिवेश करेंगे। श्रीमते रामा नुजाय नमा श्री राधा कृष्णा भ्याम नमा नारायनम नमस्कृत्य नरम्चैव नरोत्यमम तेवी सरस्वतीम व्यासं ततो जयमुदीरे लक्षमी नाच समारंभाम नाच यामुन मध्यमाम असमदाचार्य पर्यंताम बंदे गुरू परंपराम। जय जय श्री राधा रमन जय जय नवल किशोर। जय गोपी चित चोर प्रभू। जय जय माखन चोर। राधा मेरी मात हैं पिता मेरे घनश्याम। इन दोनों के चर्णों में मेरा कोठी कोठी प्रणाम। आए हो तो प्रेम से लोहरी का नाम। सब भक्तों को अनिरुध्य की जय जय राधेश्याम। जय जय राधेश्याम। जय जय सीताराम। ओ तेरे चर्ण कमल में शाम। लिपट जाओं रजवन के। तेरे चर्ण कमल में शाम। कौन-कौन लिपटना चाहता भगवान के चर्ण कमल में। तो भगवान से प्रार्थना करो के है प्रभु। हमें ब्रज की रज बनाओ ताकि हम आपके चर्ण में रज बन के लिपट जाएं। छोड़ भभाव से जरा जूमते हुए तेरे चरण का मल मैं शाम लिपट जाओं रजवन के तेरे चरण का मल मैं शाम लिपट जाओं रजवन के तेरे चरण का मल में स्यां लिपट जाओं रजबन के लिपट जाओं रजबन के तेरे चरण का मल में स्यां लिपट जाओं रजबन के नित नित दरे शन पाओं रजबन के नित नित तेरा दरे शन पाओं रजबन के हरस हरस के हरी गुण गाओं हरस हरस के हरी गुण गाओं लिपट जाओं रजबन के नस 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 जाओं स्यां लिपट जाओं रजबन के तेरे शरण का मल में चाओं लिपट जाओं रजबन के बोलिये भक्त वत्सल भगवाने की जय श्री कृष्ण गनहीं आलाले की जय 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 श्री आज में स्वागा छे आप सभी भक्तों का आज की आप का स्वागा छे आप आज की मंगल मही अमरत मही कछा में भगवान की कृपा आप सब पर बनी रहे और आज भगवान की कृपा आप सभी पर इस तरह बनी के आज पुनह हम इस पावन से माह में कछा का रस्पान करने जा रहे हैं वगवान की कछा की गंगा में डुबकी आज से फिर 7 दिन के लिए लगाने जा रहे हूँ जिए आज से यहां भागवज्जी के पाथ बैठे हैं पोस्ी पाथ आप सभी ने परिवारों के नाम सुने फिल सुफี हां के लिए आए सभी आप भक्त जन कच्छा में परिक्षित बने सभी माताइं वहने भक्त जन आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत बंदन अभिनंदन आप सब पर कृपा बनी रहे सब को जैश्री मन नारण जैश्री किष्णा राधे राधे इनहीं मंगल कामनाओं के साथ नहां है बैठ देन सांती से सांत रहिए चुप रहिए तुपई टाप रहिए मस और सुनिये ध्यान से भगवान की कथा हमारे जीवन में कितनी आवश्यक है देखो अच्छा ये बताओ गंगा हम सबको पानी पिलाती है यमना जी पानी पिलाती है सरियो जी मतलब भारत की प्रत्येक नदी हमारा पानी देखर के पालन करती है अच्छा ये बताओ ये नदियां हम सबको पानी क्यों पिलाती है किस बल से पिलाती है क्या सूर से इनके पास बताओ सारी नदियां भारत के किस से कनेक्ट है उत्तर दो किस से हमाले से नदियों के पास पानी आ कहां से रहा है उनका खुद का पानी नहीं है वो तो हमाले का है अच्छा नदियों का अपना कोई अस्तित्व नहीं है यदि हमाले से कनेक्ट ना हो स्रोत से connect ना हो चलो नर्मदा मैया तो हिमालय से भी connect नहीं है पर एक स्रोत है पानी का जहां से उन्हें निरंतर पानी मिल रहा है और वो सब तक पानी पहुचा रही है जैसे आप अपने बच्चों को ग्यान देते हैं तो आप है नदी, गंगा हर इस्त्री है गंगा जो अपने बच्चों को जनम से लेकर ग्यान देना स्टाट करती है हर पिता है गंगा जो जनम से लेकर आप अपने बच्चों को ग्यान दे बेटा ये नहीं करना, बेटा यहां नहीं जाना, बेटा ये नहीं खाना, बेटा ऐसा नहीं करना बेटा ये करना है यहां जाओ ये करो ये अच्छा करो मतलब हर माबाप अपने बच्चों को ग्यान देते है न जनम से जब वो हो समालता है पूछता है कि ये क्या है माबोलते है ये रोटी है ये चावल है ये दाल है ये सबजी है ये कमरा है, ये हॉल है, ये टीवी है, ये फ्रिज है, ये गाय है, ये भैंस है, ये बकरी है, कौन बताता है, आपको किसने बताया कि ये गाय है, ये बकरी है, ये भैंस है, बोलो, इस धर्ती पर आज हम लोगों को जितना ग्यान है, उससे आधा ग्यान तो हमारी माने बिना उस तक के बिना कॉपी किताब की दे दिया था योई हाँ या ना सब का बोध करा दिया था ये कुवा है, ये तालाव है, ये नदी है, ये गाओं है ये सहर है, ये खेत है, ये खलिहान है सब कुछ ये कटोरी है, ये गिलास है, ये चमच है, ये गोवी है ये भिंडी है, ये पालक है, ये पनीर है, ये दूद है, ये दही है, ये घी, ये सब किसने बोला, तो बताईए मा उसे गंगा की तरह गंगा पानी देती है, मा ग्यान दे रही है, पिता ग्यान दे रहा है, अब ये बताईए कि ये माबाप सदियों से हमें ग्यान देते चले आए हैं आखिर कौन से माबाप सुरेश्ट है अब प्रस्ण ये है कि हर माबाप सुरेश्ट नही एं है कौन से माबाप सुरेश्ट है देखलो न आप क्या हिरण कशपु स्रेष्ठ है वो भी तो एक बच्ची का बाप है क्या कैकई मा स्रेष्ठ है वो भी तो भरत जैसे भक्त की मा है क्या रावण की मा स्रेष्ठ है आज तक कोई रावण की मा को स्रेष्ठ बोला दुरुव की मा को स्रेष्ठ बोला, प्रहलाद की मा को स्रेष्ठ बोला, स्वामी विवेका अनंद की जी की मा को स्रेष्ठ बोला, किसी ने बावर की मा को स्रेष्ठ नहीं बोला क्यों बात यही है कि गंगा सबको ज्ञान देती है पर वो हिमाले से कनेक्ट है जुड़ी है यदि हिमाले से कनेक्ट ना हो तो गंगा सूख जाए बस यही है कि जो माबाप सत्संग से कनेक्ट हैं, संतों से जुड़े हैं, वो अपने बच्चों को सही ग्यान दे पाएंगे हिमाले क्या है? संत, सत्संग संत दर्शन क्या है? हिमाले हिमाले क्या करता है? हिमाले हमेशा ठंडा है हिमाले ठंडा है कि गरम? उत्तर दो तो संतों की बातें सुनने से दिमाग गरम होता है कि ठंडा तो संत हिमाले हैं या नहीं हिमाले जैसी गंभीरता है हिमाले जैसी एक आगरता है आप सत्संग सुनते हैं साथ दिन कछा सुनेंगे साथ दिनों में आप बोसी यहाँ पर एक बात कही गई इस लोक बोलता हूँ उसका अर्थ कीजिएगा ये शलोक मैंने सातवी किलास में पढ़ा था जब मैं सातवी किलास में था उस समय मिरे सलेवा समय ये शलोक था संस्कृत इस लोक चाणक के का है इसका अर्थ बताना है आपको इस लोक है माता शत्रु पिता वैरी फिर से सुनियेगा माता मेरे संग बोलो माता माता शत्रु पिता वैरी वैरी मतलब दुसमन माता शत्रु पिता वैरी अब यहाँ पर कह रहे हैं माता शत्रु अच्छा बताई यह माता सत्रु है क्या उत्तर दो हा या ना तो यहां क्यों कहा गया के माता शत्त्रू पिता दुस्मन पिता वैरी वैरी means दुस्मन तो बाप कभी दुस्मन हो सकता है माता कभी दुस्मन हो सकती है पर कहा चाणक के ने माता शत्त्रू पिता वैरी क्यों कहा किस मावाप को कहा वोले आगे बोला ये ने बालो नपाठिता वो मावाप दुसमन है अपने बच्चों के, जो मावाप अपने बच्चों को स्रेश्ठ संसिकार नहीं देते पढ़ाते लिखाते नहीं ये न बालो न पाड़ीता अच्छा नहीं पढ़ाएंगे तो क्या होगा? न सोभते वो बालक सोभा नहीं पाएगा सभा मत्धे उस सभा में सोभा नहीं पाएगा जिस सभा में हंस मत्धे बको यच्छा जैसे हंसों की सभा में कववा सोभा नहीं पाता ऐसे पढ़े लिखे योग लोगों के बीच में असंसकारी व्यक्ति सुभा नहीं पाता को संसकारी व्यक्ति सुभा इसलिए आप माबाप केवल बच्चे पैदा करने से नहीं बन जाओगे माबाप तब बनोगे जब आप अपने बच्चों को स्रेष्ठ संसकार दोगे स्रेष्ठ परवरिष करोगे और स्रेष्ठ परवरिष क्या है इस स्कूलों में सब कुछ नहीं है मेरी मा इस स्कूलों में सब कुछ नहीं है इस स्कूलों में पढ़े हुए बच्चे कॉलेज, युनिवर्सिटियों में पढ़े हुए लोग शराब पी रहे हैं, सिगरिट पी रहे हैं, गलत ट्रेक पर चले गए, लिविन में रह रहे हैं, वारों में जाके थेटरों में जाके नाच रहे हैं, क्या हमारी भारती सिक्षा आपको इस दिसा में ले जाती हैं, नई, आप कहां भटक गए, दिखो दो चीजें होती हैं, एक सिक्षा, एक दिक्षा, फिर से दोराओ, सिक्षा, पिलस, अब ये सिक्षा और दिक्षा में अंतर क्या है, क्या है ये दिक्षा, क्या है सिक्षा, इस्कूलों में जो पढ़ाई जाती है, वो क्या है, कॉलेजों में जो मिल रहा है, युनिवर्सिट्यों में जो मिल रहा है, जो लेक्षर मिल रहे हैं वो क्या है, वो सिक्षा है, लेकन वो सिक्षा वंचित रह गई दीक्षा से, यह दीक्षा क्या है, दीक्षा मेंस संसिकार, दीक्षा मेंस संसिकार, अच्छा बताओ जलेवी मीठी होती है या नहीं, हा या ना, जलेवी मीठी होती है, हाँ या ना, हाँ या ना, बताओ, होती है, हाँ या ना, जलेवी मीठी नहीं होती, चासनी मीठी होती है, यदि जलेवी को चासनी में न डुबाया जाए, तो जलेवी की क्या ताकत, कि वो मीठी हो जाए, उसी प्रकार सिक्षा पद्धती है जलेवी, सिक्षा है जोर से सिक्षा है और दीख्षा है चासनी जब तक सिक्षा को संसकार की चासनी में नहीं डुबाओगे तब तक वो गिर्ण करने योग नहीं होगी और ना वो आपका भला करेगी ना आपके परिवार का बहुत पढ़े लिखे लोग हैं जो अपने मावाप को घर से निकाल देते हैं गौरी गोपाल अश्रम है बहुत सारी माताएं हैं जिनके बेटे प्रोफेसर हैं यहां ऐसी माताएं भी हैं जिनके बेटे प्रोफेसर हैं बड़े बड़े पोश्ट पर हैं सरकारी जौब हैं अ रिच फैमिली है बहुत बड़े लोग हैं लेकिन सिख्छा तो है उनके पास पर क्या भूल गए दिख्छा दिख्छा में संसकार संतों से जोड़ना भूल गए अच्छी बातें सुनना भूल गए क्लबों में जाने का समें तो रहा शराप की पार्टी किट्टी पार्टी का समें तो रहा लेकन सत्संग के लिए समय ना निकाल पाई इसलिए सब कुछ किया धरा बड़िया रवडी हो मस्द आपने बड़िया रवडी बनाई हो और रवडी वस थाली में परोशी गई हो खाने वाले हैं तभी उसमें थोड़ा सा गोबर गिर जाए गोबर तो क्या फिर वो गिराण करने योग हैं वही कहावत है न कि ये धरे पर सब गोबर तो आपने कितना भी पढ़ा कितना भी बच्चों को पढ़ाया पर संसकार देना भूल गए तो सब कि ये धरे में गोबर हो गया सब कोबर तो इसलिए माता शत्रु पितावैरी ये न वालो न पाठीता न सोभते सभामध्य हंसमध्य वकोय था माबाप को ग्यानी होना चाहिए ताकि वो बच्चों को संसकार दे पाए और माबाप ग्यानी तब होंगे गंगा में पानी तब होगा जब वो हिमाले से कनेक आठोगे पस यही बात इसलिए पानी पीने का समय निकालते हो खाने का समय निकालते हो पत्नी-पती के लिए समय निकालते हो बच्चों के लिए समय है थोड़ा सत्संग एक घड़ी आधे गड़ी आधे की पुनियाध तुलसी चर्चा राम की हरें कोटी अपराध निकालो समय भागवत में सब कुछ है अठारा हजार श्लोक हैं तीन सौ पैंती सद्ध्याएं हैं सच्ची दानंदे रूपाय मेरे संग बोलो सच्ची दानंदे रूपाय जो हम बोलेंगे उसको दोहराईएगा सच्ची दानंदे रूपाय विश्वोत पत्या दिहे तवे तापत्त्रय विनाशाय श्री क्रिष्णाय वयम्नुमहा क्या अर्थ हुआ इसका सत्चित आनंद बरावर सच्ची दानंद इश्वर का परिचय है यह भागवत जी के माहात्म का पहला श्लोक है भगवान कोई आप से पूछ है कि भगवान कैसे हैं तो आप बोल सकते हैं कि ईश्वर कैसे कैसे हैं सत्चित आनंद बरावर सच्ची दानंद संदी विच्षेत करेंगे तो तीन अलग हो जाएंगे और अलग होंगे तो क्या हो जाएगा सत्चित आनंद बरावर सत्चित तो सत्च क्या है चित क्या है आनंद क्या है विश्वोत पत्या मतलब विश्व की उत्पत्ती प्लस पालन प्लस संगहार बरावर विश्वोत पत्या दिये तबे ताप अत्रे मतलब तीन प्रकार के ताप ताप मेंस दुख दैहिक प्लस दैविक प्लस भावतिक बराबर ताप अत्रय विनाशाय जो इन दुखों का नास कर दे ऐसे श्री कृष्णाय श्री मतलब राधा सहित कृष्ण को वयम मतलब हम सब नुमाह मतलब उन्हें नमस्कार करते हैं किन को नमस्कार करते हैं सत्चित आनंद हम किसको नमस्कार करते हैं सचीद आनंद को अब यह सचीद आनंद कौन है सत्थ सत्य क्या है भाईय बताओ सत्य क्या है अच्छा बताओ सत्य क्या है अच्छा चलो एक प्रश्ण वो पूछ रहा हूं उत्तर देना यह कहा सत्य की रो रहा, अच्छा उस तरफ जाओ चुप कराओ, अच्छा उस तरफ जाओ, अच्छा ये बताओ, प्रश्नक पूछता हूँ उत्तर क्या है, एक पहली पूछ रहा हूँ, टैंसल लेने का नहीं, एक पहली मैंने बच्पन में सुनी थी अपनी मौसी से, मेरी मौसी बहुत पूछा करती थी मेरे से, और मौँ खोच-खोच के लाया कर जाथा मौसी को उत्तर देने के लिए, मौसी के एक पहली मैंने आपसे पूछ लिए, बड़ा बड़ उत्तर दो, फिर मैं आपको कठा में प्रविश कराओ, प्रश्न पूछता हूँ उत्तर क्या है, उत्तर दो, प्रश्न पूछता हूँ उत्तर क्या है, उत्तर क्या है, उत्तर क्या है, उत्तर क्या है, प्रश्न पूछता हूँ बेटा ये बोलागा मेरा भहिया, तू बोल भहिया, प्रश्न पूछता हूँ उत्तर क्या है, बोल, ये सब नहीं बोलेंगे, टुपई रह हाँ प्रश्न पूचता हूं उत्तर क्या है उत्तर एक दिसा है उत्तर एक एक बार मैंने एक सवाल कर दिया कर लिया तो एक गड़ी तक बोले मैं मर जाओंगा मैंने बोला कि भाई पहेली पूछी कि चत्तर में क्या जोडे की सत्रा हो जाए बोला मैं तो पडॉह भाई पहली यहाँ इतना डीप मत चला जा या बताओ सckतर मैं क्या लोग इंजॉय करवानन लो टैंसल लेने का निगा तो हसते हसते ही सुनना है सब बाते अब हम चलते हैं मैं बताइए अब हम रियल प्रश्न कर रहे हैं जो सास्त्रों का है इस सत्य क्या है यह बताएंगे सब्सक्राइब हा मैं यह बताओ हां जो दिखता है जो नित्य है वो सत्य है तो नित्य क्या होई तो पूछ रहे हैं आप नित्य हो आप बोलो बैठे बैठे बोलो क्यों कश्ट करना जो बदल जाए जो नाम बदले वो सत्य है यह मैं यह बताओ आप सत्य क्या है बैठे बैठे बताओ खड़े मत हो इश्वर सत्य है सत्य क्या है सत्य है इश्वर भगवान भगवान ही सत्य है हम सब कौन है हम सब कौन है जूट हम परिवर्तन शील है इसलिए जूटे है इश्वर नित्य है परिवर्तन नहीं होता है इसलिए सत्य है इसलिए जूटे संसार से मन हटाओ सच्छे भगवान में मन लगाओ सत्य चि इसी भगवान को जो सत्य चित आनंद के सागर है भगवान का नाम है आनंद संसार में सुख है या दुख है या तो आपको सुख मिलेगा या तो आपको दुख मिलेगा यदि सुख मिला है तो दुख जरूर मिलेगा सुख का उल्टा होते ही दुख है दुख का उल्टा होते ह सुख है यदि आज आप दुखी हैं तो कल सुखी होने की संभावना पूरी है और आज यदि आप सुखी है तो कल दुखी आएगा क्योंकि अपोजिट है ना दिन है तो राज जरूर होगी और राज है तो दिन होगा स्वभाविक इसलिए इस्वर आनन्द के सागर है अच्छा आपको सुख चाहिए कि आनन्द चाहिए सुख चाहिए सुख चाहिए मैया सो रही हो मेरी मा गुलाबी मैया सुख चाहिए कि आनन्द आनन्द आपको क्या चाहिए सुख चाहिए पीछे मैया सुख चाहिए कि आनन्द सुख चाहिए जिसको उसे दुख भी मिलेगा क्योंकि सुख है तो दुखाएगा इसलिए बड़े बड़े साधु संत सुख दुख के चक्कर में नहीं पड़ते हम तो आनन्द चाहते हैं हे प्रभु जिसके जीवन में मिला सत्संग है उसे हर घड़ी आनन्द ही इसलिए भगवान का नाम है आनन्द अच्छा भगवान देते क्या है आनन्द अच्छा चलो आप मैंसे कितने लोग आनन्दित हैं और कितने लोग सुखी है अच्छा सुखी मत होना सुखी होगे तो दुखी होना पड़ेगा वो बेना बुलाए आएगा इसलिए हमेशा किसमे रहो अच्छा आनंद कब तक नहीं आएगा उसका भी एक रीजन बताता हूं आनंद क्यों नहीं है हमारे जीवन में उसका एक कारण बताऊं वो सुनियेगा कारण ये है एक चेला आया गुरुजी से मिलने गुरुजी गुरुजी ओ हमें भगवान से मिलाओगे क्या आप भगवान का दर्शन करा दो गुरुजी बोले कल सुबह 10 बजी आ जाना मैं तुझे भगवान से मिलाओंगा अब चेला बड़ा उत्षुक हुआ हाँ सुबह 10 गुरुजी नाम राम मैं आ गया गुरुजी बोले आ गये हाँ गुरुजी ओ आपने कल बोला जा भगवान के दर्शन कराने का कराओ गुरुजी बोले अच्छा चल तुझे दर्शन कराने चलता हुआ चल गुरुजी ने एक जोला तयार किया जोला उसमें थोड़ा लकड दूप में एक घंटी चला पसीने से डूब गया, गुरु जी अभी और कितना चलना है, गुरु जी बोले वो सामने पहाड है, उस पहाड के उस पार चलना है, चोटी पार करनी है, शिखर पार करना है, पहाड का, अब तो वो घबराया गुरु जी मैं तो मर जाओंगा, फिर तुमारे भगवान वहां रहते है, हाँ वही है, चेला बोला गुरु जी ये बता, जोले में क्या है, अच्छा खाली हाँ चलना फिर भी सही है, पर आप 10 किलो का बजन लेके चलें और लंबा चलना हो तो, चलना बड़ा कठिन हो जाएगा न, हाँ या न, चके वाला जोला हो तो भी ठीक है, और सिर्पी रखना पड़े तो बड़ा कठिन काम है, और चोट योर चड़ना है, और गुरु जी ने जोले में बजन भरा था, वो लगवग 10 किलो सी उपर था, गुरु जी से बोला, गुरु जी इसमें है क्या, गुरु जी बोले, बेटा, इसमें कुछ विशेस नहीं है, पत्थर भरे है मैंने, लकडी भरी है, और गाय का सूखा हुआ गोबर, छेला बोला गुरु जी ये तीनों चीजें तो जंगल में खोम मिल जाएंगी, जब आप बोलोगे पत्थर ला दूँगा, जब आप बोलेंगे लकडी ला दूँगा, क्योंकि हम गोड़ी में चल रहे हैं, जब आप बोलेंगे सूखा गोबर ला दूँगा, और काहे धोबा रहे हो आप हमसे, काहे मारे डाल रहे हो, तो गुरु जी बोले, तू कर ले अपने हैसाब से, ले चली, तू ले चली या तू फेक दे, उसने सारा जोला खारी किया, फेक दिया लकडी कंडा सब अ जैसे इंवस एक अंगलाई लेता है मिल air जास अनदा गया ऑ गया जैसी गगुरु जी या से जासा जाशए और वोला जान ये गुरु जी बोले बेटा मिल गए भगवान चल लौट चलते हैं। छेला बोला गुरु जी कैसा बुद्धु बनाया आपने हमें। गुरु जी बोले हमने कहां बुद्धु बनाया। अरे बोले गुरु जी आपने तो बुद्धु बना दिया। गुरु जी बोले अच्य ही बता, जब तक तेरे सिर्मे बोजा था, तब तक तुझी आनंद मिला? ये घटना उस बच्चे की नहीं है, ये घटना उस साधू की नहीं है, ये घटना हम सब की रोजमर्रा की जिन्दिगी में घटने वाली घटना है, आप लोग आनंदित नहीं हैं क्यों क्योंकि आपने बोजह उठा रखा है क्या उठा रखा है क्या उठा रखा है परिवार का बोजह जिम्मदारियों का बोजह बिजनिस का व्यापार का सारा लोड आप कहां रखते हैं खोपड़ी में जब तक उस बच्चे के सिर में बोजह था तब तक उसे आनंद न चाहते हो, तो एक छोटा सोपाय कर लीजिए कि आप अपने जीवन की जितनी जिम्मेदारियां है जितना टैंसन है, जितना बोजा है वो ले जाके प्रभु के चरणों में रख दीजिए प्रभु आप जानो और आपका काम जाने हमसे नहीं समखल रहा है, आप समखा दो तेरी चौखट में आना मेरा काम है और मेरी बिगडी बनाना तेरा काम है आप एक बार कह दो उनसे भगवान कहते हैं कि योगक खेमम वहां में हम जो मेरी शरण में है भगवान कहते हैं कि जो भक्त मेरी सरण में आ जाता है, मैं उसका योगक्षे मतलब मैं उसका पालन करता हूँ, मैं उसका भरन कोशन करता हूँ, किसका जो मेरी सरण में आ जाता है, अच्छा आप बताईए आप मैंसे कितने लोग हैं, जो भगवान की सरण में गए हैं, गए हैं, क्या लेकर ग जाने का मतलब, अपने आपको समर्पित कर दिया, कितने बेटे हैं आपके, तीन, कितने बेटे हैं आपके, दो, देखो यह जूटी मैया बोल रही हैं कि हमने समर्पन कर दिया, और बता भी रहे हमारे तीन बेटें, तीन बच्चों की मावनी बैठी है, वो कह रहे हैं समर्पन कर दिया, तो का समर्पन कर दिया, यह हट्डीमान समर्पन किया है उद्दु बना रही हो मैया इसी चक्कर में परेशान हैं आप लो आपको क्या लगता है भगवान को क्या चाहिए समरपण अच्छा समरपण कहते किसे चलो समरपण की परिभासा बताओ क्या है समरपण किसे कहते हैं मैं हे प्रभू मैं आपकी हूँ मैं आपकी हूँ गई भगवान के मंदर में मैं आपकी हूँ मैं आपका हूँ ये भगवान सब आपका है और जैसे बाहर आए महराजी ये प्लोट हमारा है ये हमारी घरवाली है ये सब हमारा है लो या तो आप कन्फ्यूज हो या तो भगवान को कन्फ्यूज कर रहे हो समरपन की परिभासा बताई है समर आप मैंसे कितने लोग जानते है लिख लो मेरी एक बात जब तक जीव का समरपन नहीं होगा भगवान के चरणों में तब तक आपकी की गई सारी पूजा सारा किया गया कुछ भी कार्य सब ब्यर्च है क्योंकि बिना समरपन के जो भी करोग उसका क्यार थे और समरपन करने के बाद एक बार कोई राम कह दे एक बार कोई कृष्ण कह दे एक कृष्ण कहने के बाद करोणों कृष्ण कहने का पुन्य है समरपन के बाद और समरपन के पहले आप सब कुछ करो यह समर्पन के पहले और बाद का अंतर समझो क्या है एक छोटी सी लड़की है वह मां को देखती है मांग भरते ना तो वह खुच जाती है वहां पर जहां मां खड़ी होती है वहाँ जाती है, सिंदूर उठाती है, और वो भी अपनी मांग भर लेती है, मा, मा, मैंने देखो, मांग भर लेती है, मा, मैंने देखो, मांग भर लेती है, मा, मैंने देखो, मांग भर लेती है, मा की देखा, देखी, सिंदूर लगा लेंगी, वो भी यहाँ, वो छूडी प पहनले बिचिया पहनले पायल सारा सिंगार कर ले तो क्या उससे सुहागन माना जाएगा अना बोलो क्या उसके सिंगार की कोई कीमत है उसी तरह जैसे एक लड़की जब तक उसका पती मांग ना भरे जब तक उसका वेद विधान से मंडप के नीचे विवाह ना हो तब तक उसका सिंगार कोई कीमत नहीं होगी पर पती के द्वारा मांग भर दी गई विधान से विवाह कर दिया गया उसके बाद जो वो सिंगार करेगी वो सिंगार की समाज सराहना करेगी वाह नारी का सिंगार विवाह के बाद सोभ नहीं है विवाह के पहले वो कितना भी मांग भर के घूम है और कितना भी वो सोला सिंगार कर ले पती पृता नारी की तरह उसकी सोभा नहीं होगी उसका सारा सिंगार व्यर्च है या नहीं बोलो हाँ उस लड़की का सारा सिंगार व्यर्च है साधी के बिना उसी तरह समर्पण के बिना हमारी हर पूजा व्यर्च है सब कुछ वेकार है समर्पण के बिना अब समस्या ये है कि महराज जी समर्पण कैसे हो समर्पण क्या चीज है अब आप कहते तो ही प्रभू में आपकी मैं आपका कहने से नहीं होगा मेरी मा कहने से क्या होता है कहने से प्यार होता है क्या आज तो कोई भी लड़का आपको कह देगा I love you कोई भी लड़की कह देगी आपको I love you तो कह देने से हो गया बाजार चलते आपके पास बड़िया गाड़ी है बंगला है तो आपको I love you कहने वाले हजार मिल जाएंगे क्या बड़ी बात है तो कह देने से प्यार हो जाएगा क्या ऐसे आपने अच्छा चलो मैं कहता हूँ कि मैं प्रधान मंत्री हूँ तो क्या मेरे कहने से मैं प्रधान मंत्री हो गया आप कहो कि जी मैं राष्ट पती हूँ अच्छा कह दो खुब कहो कह दो क्या आपके कहने से आप राष्ट पती हो गये जब आपके कहने से आप प्रधान मंत्री नहीं हुए जब आप कहने से राष्ट पती नहीं हुए तो आपने कह दिया के प्रभू सब को छापका है तो कहने से सब हो गया पहले मूल चीज समझो समर्पन को समझना पड़ेगा कितने लोग समर्पन को समझना चाहेंगे कितने लोगों की दिल जस्वी है समर्पन समझने में और आज के बाद ये बिलकुल मत गाना गाईएगा हे प्रभू मैं आपकी हो ठीक है किस तरह बोलना इसको बोलना यही है पर किस तरीके से बोलना वो समझना है आज समर्पन कैसे होता है वो समझो सबसे पहले अपने आपको दो भागों में डिवाइड करो सबसे पहले अपने आपको कितने भागों में डिवाइड करो दो भागों में जो की आप अल्रेडी हैं कैसे देखो दो भागों में आप किस तरह डिवाइड हैं इस तरह से डिवाइड हैं कि आप कोई कामबाली बाई है एक छोटा सा एक्जामपल दे रहा हूँ कि हम दो तरह से डिवाइड कैसे हैं फिर हम डिवाइड कैसे होंगे और किस तरह डिवाइड होने के बाद भाग वन का क्या करना है भाग टू का क्या करना है समझिएगा काम बाली बाई कामबाली भाई कितने भागों में डिवाइड होती है कौन-कौन सा भाग है एक भाग है एक पक्ष है कि वो किसी की पतनी है किसी की मा है उसका भी अपना बच्चा होता है लेकन वो अपने बच्चे को घर में छोड़ती है और आपके बच्चे के पास आकर आपके बच्चे की तेल मालिस करती हुआ या ना समझिए गबात की गहराई को और विशे की गंभीरता को एक काम बाली भाई जो कि उसका खुद का बच्चा भी लगभग देड़ दो साल का होगा लेकन फिर भी वो मजबूरन चुकी पैसे की कमी है तंगी है तो वो आपके घर काम करती है और आपके घर में भी उसे काम क्या मिला कि आपके घर में बच्चा हुआ और आपने बोला कि तू इसकी तेल मालिस कर वो आपके बच्चे को पाउ में लिटाती है और मा की तरह आपके बच्चे के पाउ में तेल लगाती है, मालिस करती है नहलाती है, धुलाती है, कपड़े पहनाती है पर बताओ वो आपके बच्चे के साथ सारा व्योहार करती है पर प्रैम उसका किसके साथ या उत्तर दो क्या जो प्रैम उसका खुद के बच्चे से है क्या वो प्रैम आपके बच्चे से हो सकता है तो वो प्रैम तो करती है अपने बच्चे से पर ब्योहार में सेवा कर रही है आपके बच्चे के दो भाग हो गए की नहीं हाँ या ना समझ में आये तो हां, मईया बोलो हां, ओ पीली मईया, कर लो तुम पंचाय, तो मैं नहीं समझ में आ रहा है, बताओ कामबाली भई कितने भग, कौन कौन से, पीछे वाले आवाज आ रही है ना हमारी आ रही है एक भाग ये है कि वो प्रेम करती है अपने बच्चे से लेकन वो व्यवहार में तेल मालिस कर रही है आपके बच्चे की उसी तरह आपको भी अपने दो भाग करने है कि पती के साथ पतनी के साथ पुत्र के साथ परिवार के साथ पडोसियों के साथ अच्छा व्यवहार करना और प्रेम किसके साथ करना है जैसे उसका प्रेम अपने बेटे के साथ है पर व्यवहार में वो आपके बेटे की मालिस करती है उसी तरह आप प्रेम करिए भगवान से पर ब्योहार करिए संसार से और प्रेम इस तरह का हो कि उस प्रेम में ये हो कि हे प्रभु अंदर ये बात अंदर की है बाहर की ने अंदर से हमेशा ये भाव हो कि प्रभु जो कुछ है सब आपका पर बाहर से ब्योहार में ये कहना पड़ेगा कि ये मेरी बतनी है ब्योहार में ये कहना पड़ता है कि ये मेरे बच्चे है ब्योहार में ये कहो कि ये घर है ठीक है लेकिन अंदर से जब कहो तो कान पकड़के हे प्रभु ये व्योभार मैं कह रहा हूँ कि ये बेटा हमारा है ये बेटा आपका है पर व्योभार में भैया ये दास का पुत्र है अपना ना मानो वहीं बात बिगड़ती है जहां हम अपना मान लेते क्या मान लेते हैं तो आज से आपके कितने भाग दो एक भाग, एक ब्यवहार और एक प्रेम एक भाग का नाम है ब्यवहार और दूसरे भाग का नाम है प्रेम तो प्रेम बाला भाग किसके साथ होगा भगवान के साथ और व्योभार बाला भाग परिवार के साथ बिजनिस के साथ व्यापार के साथ ठीक है इश्वर ने हमारे सरीर को भी दो भागों में डिवाइड किया आपको पता है हमारे प्रेम मस्तिश्क दो होते हैं 20 से बिलकुल दो भाग हैं हम, हाया ना, ये दाया हाथ, ये बाया हाथ, ये लेप्ट, ये राइट, पूरा सरीर हमारा, इसलिए आपने देखा होगा, पैरलाइसिस जिसको होता है, तो एक अंग पूरा, एक अंग में, क्योंकि सरीर दो भागों में, उसी तरह हमें हर चीज को दो भागों में डिवाइट करना है, एक चीज प्रभू के लिए, एक चीज संसार के लिए, मैं बाहर से आप के लिए कुछ और हूँ, पर भीतर से भगवान के लिए कुछ और हूँ, भगवान के लिए आप भगवान के कैसे बनो, जैसे मीरा, मैं तो मीरा को अपना मांगता हूँ कहीं मीरा मुझे मिलेगी तो मीरा की चरण रज उठाकर माथे पर रखूंगा मीरा के चरण रज की वंदना करूंगा और मीरा कितने सारे पद है उन सभी पदों में जो मैं हमेशा आपको कहता हूँ मेरे एक फैवरिट पद और उस पद की केवल एक लाइन उस एक लाइन ने मेरे जीवन को बदल दिया और वो लाइन है कि मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई अब आप नई विश्वास करेंगे नहीं मानेंगे कि इस लाइन का हमारे और आपकी जीवन में कितना बड़ा दिखो एक बात मैं आपको समझा दूँ इंजीनियर की भासा इंजीनियर जानता है डॉक्टर की भासा डॉक्टर जानता है एडवोकेट की भासा एडवोकेट जानता है वियापारी की भासा वियापारी जानता है तो एक मीरा जैसे भक्त की भासा कोई भक्त ही समझ सकता है ओ मीरा की भासा समझने के लिए भी क्या बनना पड़ेगा आपको भक्त बनना पड़ेगा तब आपको ये लाइन समझने इतनी लाइन समझने के लिए आपको भी लंबा gårस ça करना पड़ सकता कि मेरे तो गिरधर जो पाल दूसरो ना कोई इसका अर्च कौन करेगा यह बहिया बताओ इस का इस लाइन कर्च क्या है यह बहिया आप बताओ मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई इसका अर्च बताओ नहीं बैठे बैठे ठीक है अर्च बताओ इसका अब बताओ मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई बैठे बैठे बोलो मेरी मा मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई इसकार्च क्या है कौन करेगा अर्च हाँ तो ठाकि बताओ कितने लोगों को इसकार्च बताओ मैया मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई इसकार्च बताओ अब हम बताएं अभी आप लोग इसके अर्थ को समझे ने जिस दिन आप इस अर्थ को समझ लेंगे उस दिन आपका मू नहीं बोलेगा आपकी आँखें बोलेंगे उस दिन आपकी आँखों के वो बहते आसू बताएंगे जब आप इसका अर्थ समझ लेंगे के मेरे तो गिर्धर गोपाल दूसरो ना कोई फिर आप बोलना पाएंगे बोलने की सामर्थ नहीं है इसका अर्थ कोई कर नहीं सकता सब्दों में क्या सब्द हैं क्या कहोगे क्या सब्दों देखो प्रैम सब्दों का मोहताज नहीं है कहराई की बात है अब आप कितना समझेंगे मेरी भासा मुझे नहीं पता प्रैम सब्दों का भूखा हाँ और शब्दों में इतनी ताकत नहीं है कि वो प्रैम को परिभासित कर सके यदि सब्दों में इतनी ताकत है तो करके दिखाओ बेटा अपनी मा से पूछता है कि तुम मेरे से प्यार करती हो मा बोलती हाँ बेटा मैं तेरे से बहुत प्यार करती हूँ तो बेटा बोलेगा अच्छा करती हो तो इसका प्रमाण दो तो बताओ क्या कोई मा प्रमाण दे सकती है अपने बेटे को नहीं इसका मतलब ये हुआ कि प्रेम को परिभासित करने के लिए कोई शब्द है ही नहीं यदि है तो बोल दो मुझी करो प्रमाण इस बात को बेटा मैं आपका बेटा हूँ मैं पमूच रहा हूँ आप से कि आप मेरे से प्यार करती हो तो चलो बताओ प्यार करती हो उसका सबूत दो कोई मा अपने बच्चे को क्या ये सबूत दे सकती है बस सबूत नहीं दिया जा सकता मेरी मा एक आदमी पानी में डूब रहा था बोला मैं डूब गया बचालो मैं डूब गया अभी वो डूबा नहीं है अभी वो डूबा नहीं है डूब गया होता वो कह रहा मैं डूब गया अरे भया तू डूब गया होता तो फिर चिलाता कैसे तू बोल रहा है मतलब अभी डूबा नहीं है जब तू कुछ बोल ना पाए, समझ लेना कि तू डूब गया मेरे तो गिर्धर गोपाल, जब तक आप इसका अर्च सब्तों में कर रहे हैं मतलब डूबे नहीं है, जिस दिन इसके अर्च में डूब जाएंगे तो आप बोल कुछ ना पाएंगे आपका चुप रहना ही इसका अर्थ है आपका चुप रहना और आपकी आँखों के बहते हुए आशू इस लाइन का अर्थ है कोई कागच कलम से थोड़ी लिखा है मीरा ने अपने पदों को उस प्रेम को अनुभव करके गाया है अपने गिर्धर गोपाल के लिए उनकी सखियों ने जब सुना मीरा का ये भाव तो मीरा के सभाव को कागच कलम लेकर के उकेर दिया मीरा लिखती है तो अपने गिर्धर के लिए जब लिखती है तो उसके आँखों के आशू सब कुछ कहते जाते है इसलिए प्रैम गली यती सांकरी ये प्रैम की राह बड़ी कठन है मेरी माँ इसमें यदी चली गई तो निकल न पाओगी कभी अकेले में बैठ के रौना अपने गोविंद के लिए आपकी आँखों के बहते आसू मीरा का भाव सूर्दास जी का भाव रैदास जी का भाव भक्तों का भाव एक भक्त महराश्ट में हुए गोरा कुमार जाती से कुमार थे घड़े बनाने का बाप दादों का काम था कुमार गोरा कुमार घड़ा बनाया करते बाजार में बैचा करते जो पैसा मिलता साधो संतों की सेवा किया करते और प्यार से नाम जब किया करते बिठ़ल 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 जब गोरा कुमार का विवाह हुआ तो उनकी सुन्दर सी पतनी आई दौनों प्रेम से ग्रहस्थ में आए दौनों पती पतनी जब साथ में रहे उनकी पतनी गर्व वती हुई समय के साथ उनको एक सुन्दर सा पुत्र पैदा हुआ तो गोरा कुमार विठ़ल नाची से बहुत प्यार करता था तो उन्हें लगा कि मेरे घर में तो विठ़ल ही आए है तो उन्हें अपने बेटे का नाम ही रख दिया बिठ़ल और बिठ़ल बिठ़ल वो बुलाएं बेटा बिठ़ल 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 थोड़ा बच्चा बड़ा हुआ घुटनों के बल चलने लग गया पलटने लगा फिर घुटनों के बल चलने लगा एक दिल गोरा कुमार माटी रौंद रहे थे, रौंद ना मींज माटी परना माटी को पाउं से कुछलना पड़ता है चिकनी करने के लिए, रौंद ना बोलते हैं उसको, माटी कहे कुमार से तु क्या रौंदे मोही, वही रौंद ना हो, कुमहार गोरा कुमहार माटी रौंद रहे थे कि तभी पत्नी आई अजी सुनते हो मैं पानी भरने जारी हूँ कुए से कुए से पानी लेने जारी हूँ तुम जरा बच्चे को देखना बिठल को अभी सू रहा है जाग जाए तो जरा सम्हाल लेना मैं आई हाँ हाँ तुम जाओ तुम जाओ अब गोरा कुमार जब माटी रौंदते न तो वो आखे बंद कर लेते और अपने भगवान का ध्यान विठल ये प्रेम है प्रेम है जो भगवान को देखना चाहता है न कई बार साधू लोग संत लोग हमेशा आपने देखा होगा वो आखे बंद किये रहते हैं क्यों वो बाहर देखना ही नहीं चाहते कुछ सब तो देख लिया क्या देखें बताओ आखें खोल कर देखने के लिए है तो बहुत कुछ पर बताव आप लोगों ने क्या नहीं देखा आप लोगों के लिए अभी क्या सेस रहा देखना बताव क्या है इसलिए सब देख चुके हैं सब अपना देख चुके, पराया देख चुके खेत खलिहान नदियां समुद्र पहाड सब तो देखा अब भक्त जो है वो किसे देखना चाहता है भगवान को तो वो आखें बंद हैं और भाव कि वो ऐसा इमेजन करते हैं गोरा कुमार जी के मैं विठल नाच जी के मंदर में हूँ और विठल नाच जी को देख रहा हूँ वो माटी रौन रहे हैं माटी शरीर कहा अभी मैंने शरीर के कितने भाग किये एक भाग तो माटी रौन रहा है शरीर लेकन मन कहा है उनका बिठल नाच जी के मंदर में बिठल नाच जी के सामने अब देखिए गोरा कुमार के जीवन में एक जो सबसे अलग घटना घटी व आखों को थोड़ा बंद रखा करो, कछा भी सुना करो ना, तो ध्यान में डूब कर सुना करो, बाहर की दुनिया को थोड़ा भूलने की कोशिस करो, थोड़ा भगवान के चिंतन में डूबने का प्रयास करो, गोरा कुमार आखें बंद करते हैं, और माटी रौन रहे हैं, पर इमेजन ऐसा भाव, वो मनसिफ विठ्छल नाजी के मंदिर, और नाम जब, विठ्छल, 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 पांडु रंग विठ्ठल जा रहे हैं नाम जब करते हुए भिठ्थल भिठ्थल बोलते हुए जा रहे हैं माटी रौन रहे हैं अब है क्या हुआ कि वह माटी रौन ही रहे हैest कि उनका जो बेटा है जिसका नाम बिठल है वो जाग गया और जब जागा तो वो अपने पिता के पास घुटनों के वल चल के आया बच्चा तो बच्च जिसको देखता उसकी तरफ भागता पिता तो वो आया और वहां पर गढधा था गणा क्योंकि माटी रौंदते न वह गढधा होता गढधा था उस गढधे में वो बच्चा आया वो रौ रहा था चिला रहा लेकन वो तो द्यान में डूब रहा है इतने द्यान में डूब गए कि पता ही नहीं चला कि बच्चा रो रहा है और बच्चा उस गड़े में गिर गया गिर गया और ये रोंदते रोंदते आये और बच्चे के सिर में पाउं रख दिया चूंकी आखें बंद थी ध्यान भगवान का जब बच्चे के सिर में पाउं रखा तो बच्चे का सिर्फ मिट्टी के अंदर धस गया और जब धसा तो उसका नाप मुझ सब मिट्टी में चोक बंद स्वास लेना रुख गई बच्ची का दम घुट गया फिर घूम घूम करके आए और दूसरा पाउं फिर उस बच्चे की उपर रखा कुल मिला कर वो बच्चा मिट्टी के अंदर समा गया दम घुट गया और बच्चे की मरत्यू हो गया और अभी गोरा कुमार ध्यान में चली रहें बिठ्थल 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 वो ध्यान चल रहा है नाम जब चल रहा है वो बच्चा रौंद दिया माटी के अंदर तब तक पतनी पानी भरके आई कुए से और जब पानी भरकर आई पानी रखा आवाज लगाई बिठल बेटा कहां हो तुम उसे लगा कि कहीं उठ गया होगा तो होगा जाकर विस्तर में देखा तो था नहीं मा को लगा उठ गया होगा यहाँ वहाँ पूरे घर में ढोड़ा पर बच्चा कहीं ने कोई आवाज ने अब वो मा तो मा घवरागी कहां चला गया आवाज लगाई जोर से विठल अब वो पतनी चिला रही है पर अभी गोरा कुमार की समाधी तूटी नहीं वो गोरा कुमार के पास गई यही सुनते हो वो जब पास में गई तो बच्चे का कुछ कपड़ा दिखाई पड़ गया अब कपड़ा दिखाई पड़ा तो उसने ध्यान से देखा तो हाथ भी दिखाई पड़ गई अब तो वो गूद गई गड़े में निकाला और जब निकाला तो बच्चा तो मरा हुआ था अब जैसी उसने अपने मरत बच्चे को देखा अभी तक गोरा कुमार जागे नहीं इसने जोर का धक्का दिया आप कसाई हो क्या पिता हो या कसाई हो क्या किया आपने देखो आपने बच्चे को रौन दिया अब गोरा कुमार की समाधी तूटी, देखा बोली क्या हुआ इसे, आपने ही तो कुचल दिया पाम से, आपने ही मार दिया अपने पुत्र को, क्या विगाड़ा था ज़स बच्चिने आपका? कहा थे आप? अरे मैं तो नाम जप में पड़ गया, नाम किसका? बिठल नाच जी, तुम नाम जप रहे थे, तो तुमारे भगवान इसकी रक्षा तक नहीं की? जिसका नाम जप रहे थे, क्या वो अंधे थे, क्या उन्होंने रक्षा क्यों नहीं की? बच्चे किसकी? आप तो भगवान पर उंगलियां माने उठाई, अब नाम देव जी हो, गोरा कुमार पतनी के दुख को समझ गये पर बोले कुछ ने, गोरा कुमार ने देखा ये तो बड़ा गलत हो गया, और उन्होंने हाँ जोड़ कर कहा है विठल नाच जी, मुझे इस बात का दुख नहीं है कि बच्चा चला गया, ये मृत्यू लोक है, आपका दिया था, आपने ले लिया, कोई बात नहीं पर विधाता, इस बच्चे की यदी इतनी ही आयू थी, तो आप इसे ले जाते, पर कलंक मेरे माचे ये लग गया, कि मैंने इसकी हत्या कर दी, क्योंकि मैंने रौंदा है, हे विठलनाच जी, मैं इस कलंक को लेकर जी नहीं पाऊंगा, लोग मुझे पुत्र हत्यारा कहेंगे, हे विठलनाच जी, मुझे पुत्र का मोह नहीं है, मैं समाज किस कलंक से डरता हूँ, कि मुझे ये कलंक लगेगा, कि मैंने अपने पुत्र की हत्या कर दी, हे विठलनाच जी, मुझे इस कलंक से बचा लीजी, यदि आप मुझे अपना मानते हैं, यदि मैंने मन से, वानी से, कर्म से किवल आपको भजा है, आपके सिवा मैं किसी को नहीं जानता, तो हे विठलनाच जी, मेरे इस पुत्र को जीवन दान देकर मुझे कलंक से बचा लीजी, पतनी भी ताने मार रही है, तुमारे भगवान कहां थे, क्यो नहीं रख्षा की मेरे पुत्र की, क्या ज्याना कहा, लोग भगवान को भी ताने तो मारते ही हैं, भगवान पर भी तो उंगलियां खड़ी करते ही हैं, संसार के प्राणियों को जरा कुछ बिगड़ जाए, तो पहली उंगली भगवान पर ही तो खड़ी होती हैं, गोरा कुमार बहुत स्रेष्ट भक्त हैं, उन्होंने कुछ उत्तर ना देकर केवल भगवान से प्राठ्चनाती हैं, हे विधाता, यदि ये पुत्र की आयू पूरी हो गई है, तो हमें भी अपने पास बुला लो, क्योंकि इस कलंक को लेकर जीत तो नहीं पाएंगे, अभी गोरा कुमार बस बिठल, देखिए बेटा मर गया, पत्नी विचलित हो गई, उसने भगवान को बोलना स्टार्ट कर दिया, जो की संसार का धर्म ही है, हर वक्ति हैसी बोलता है, कि अरे भगवान की पूजायत नी तो करी, पर क्या हुआ, क्या दिया भगवान या, पत्नी तो डोल गई, पर गोरा कुमार नहीं डोले, गोरा कुमार नहीं, हे बिठल नाच जी, आप उत्र दो या मत दो, हम तो आपके हैं, और आपके सिवा किसी को नहीं जानते, कोई चाह भी तो नहीं है ना आपके सिवा, बस ये जो कलंक लग गया है, कि मेरे पाउं के तले रौंदा गया बच्चा, इस कलंक से बचा लो, और ये कहकर जब गोरा कुमार रो पड़ा, भे बिठल नाच जी, अपने दास को, अपने सेवक को इस कलंक से बचा लो, और जब भगवान की सरण में भक्त जाता है ना, देखे सरणागती क्या है, हम आपको समझा रहे थे, सरणागती, आप लोग सुख में तो बढ़िया भजन करते हैं, सब बढ़िया है ना, तो घोब नाम जब करेंगे, और जरा कुछ बिगड जाए, तो तुरंत भगवान को गालिया देना श्टाइच, अरे, की तुछी इतनी पूजा, क्या हुआ देखो, हमारा पती चला गया, हमारा बेटा चला गया, हमारी पत्नी चलेगी, हमारा फला च संसार में तो हम आये हैं, तो हमें भी तो जाना होगा, कौन नहीं गया, हम भगवान की भक्ति इसलिए नहीं करते, कि हमारा परिवार कभी ना मरे, हम तो भगवान की भक्ति इसलिए करते हैं, क्योंकि भगवान की भक्ति करना ही धर्म है, और उन्हीं को पाने संसार में आय हैं दूसरा कोई कार यह नहीं है अब संसार में दूसरे कार आ गए आपके नजर में वो अलग विसे है पर मानव जीवन का उद्देश से है केवल इश्वर की प्राप्ति और एक बात बताओ मुझे सबकुछ पाकर आपने इश्वर को नहीं पाया तो सबकुछ पाकर चलो यह माला है समझ में आई ना क्या है यह माला जब माला में हम यहां से चलते हैं एक मन का दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ ऐसी चलती है ना माला ऐसी तो यह बताए हम यहां तक पहुंच गए हम यहां तक पहुंच गए यहां तक पहुंच गए यहां तक पहुंच गए और यहां तक ना पहुंचे तो क्या यह माला पूरी मानी जाएगी इस माला को जब हमने स्टार्ट किया यहां से तो पहुँचना कहा है यहां सुमेरू तक और यह सुमेरू कौन है माला में जो यह सुमेरू होता है यह भगवान श्रीमन नारण कहलाई जाते हैं यहां तक पहुँचना है आरच क्या हुआ कि हमने जीवन में पतनी पाई पती पाया पुत्र पाया पैसा पाया पद पाया प्रतिष्ठा पाया धन पाया व्यापार पाया बिजनिस पाया समाज में सम्मान पाया सब कुछ पाया सब पाते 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 सब कुछ पाया लेकिन यहां तक ना पहुँचे त तब कुछ पाना, ब्यार चे चला गया कि नहीं, माला जपना तब सार्थक होगा जब सुमेरू तक पहुचा जाए, जीवन की यात्रा तब सफल होगी जब इश्वर तक पहुचा जाए, अब आप यात्रा में चले तो पर पहुचे कहीं नहीं, तो जो चला हो और पहुचे न, वो है कोलू का बैल, वो कौन है, कोलू का बैल चलता तो सवेरे से साम तक है, पर पहुचता कहीं नहीं है, जहां से चला था वहीं खड़ा, गोल गोल गूमता है कोलू का बैल, तो क्या आप कोलू का बैल बनना चाहते हैं मेरी मा याद रखिएगा ये मानव का बेटा मिला अच्छा है बेटी मिली अच्छी है पतनी मिली अच्छी है पती मिला अच्छा परिवार मिला अच्छा है पैसा मिला अच्छा है रखो साहब पर इसमें लिप्त ना हो जाओ क्योंकि अभी यात्रा पूरी नहीं हुई गंगोत्री से गंगा जब निकलती हैं तब तक चलती हैं जब तक सागर नहीं मिल जाता तो जीवन की यात्रा तब तक है जब तक प्रभु प्राप्त ना हो जाए राम काज कीन है विनु मोही कहां विश्राम इसलिए हमारे देश में एक परंपरा रही है कि साधी विवाह करलो पती पतनी का सुख लेलो बच्चों को जिम्मदारियां देतो फिर सबसे मन हटाओ एक इश्वर की आराद फिर उस एक प्रमात्मा के सिवा किसी को न जानो गोरा कुमार ने जब भगवान से कह हे प्रभु मैं आप किसी को नहीं चाहता नहीं जानता जब प्रार्चना की गोरा कुमार ने और तब भगवान ने प्रार्चना स्विकार की मरा हुआ बच्चा, चेतना आ गई, उठकर के बैठ गया, घुटनों के बल चलने लगा मामा कहकर के मा, मा कहकर अपनी मा, मैया बेहोस पड़ी, मा होस आया, बच्चा उठके बैठा, गदगद हो गई, सारा समा जुड़ गया था सारे लोग रो रहे थे लेकर सबकी आँखों के सामने भगवान की क्रिपास से जब उनका मरा हुआ पुत्र जीवित हुआ तो गोरा को महाल की आँखों से आशु रुके निविधाता छमा कर देना कि मुझे पुत्र के लिए आपको परिशान करना पड़ा आपको काम छोड़के आपको यहां आकर मेरा कारी करना पड़ा है प्रभूर मैं अभागा हूँ कि जो मेरा कारी करने आप आए देखिए प्रेम क्या है प्रेम तो यह है कि मैं आपका सारा काम करूँ पर आप से अपना एक काम ना कराऊ यह उच्छ कोटी का प्रेम भक्त भगवान से अपनों की काम नहीं भक्त रोता है भगवान आपने बताईए मेरे कारण आप परेशान हुए मेरे कारण आप मैं नहीं चाहता कि आप मेरे कारण कोई परेशानी उठाएं वैसे भगवान को क्या परेशानी लेकिन भक्त का भाव तो है न भावक ग्राही जनार्दन भगवान तो भाव की भूखे गोरा कुमार का बेटा जीवित हो गया और गोरा कुमार को दर्शन देने के लिए साक्षात भगवान विठ्ठल नाची प्रगठ हुए गोरा कुमार भगवान का दर्शन करते हैं भगवान का दर्शन किये तो भगवान ने कहा कुछ मांग लो गोरा कुमार ने का नहीं मांगेंगे नहीं बस आपके चरणों में मेरा प्यार बना रहे प्रेम बना रहे और भगवान के मिलने के बाद भी वो चाहते तो धन्ना सेट हो जाते नहीं अमीरी तो ली नहीं वो कुमार गिरी का काम करते ही रहे घड़ा बनाते रहे बाजार में जयों-कत्यों बैंचते रहे और जब गोरा-कुमार बूढ़े हो गए अब बूढ़े हो गए तो घड़ा तो स्वभाविक बनेगा नहीं जितने बढ़िया तो फिर इनके न रोटी का जुगाड नहीं था सोचिए भगवान का दर्सन करने वाले भक्त खाने का जुगाड नहीं क्यों वो सामान इसी तरह जीवन जीते हैं क्योंकि जादा धन बैभ तो वो जो दोस लेकर आता है उस दोस से भक्त बचना चाहता है इसलिए भक्तों का जितना इतिहास पढ़ेंगे वो सब सामा सुदामा कैसे थी जब सुदामा को भगवान ने धन दिया आखरी में तो सुदामा अपनी घर की देहरी चड़े नहीं सुदामा बोले मैं नहीं जाओंगा सौने के महलों में भगवान बोले क्यों बोले जैसे जाओंगा मैं आपको भूल जाओंगा तब भगवान ने प्रगट होकर कहा सुदामा तुमने सारी जिन्द की गरीवी उठाई है रोटी को तरसे हो अब मैंने सौने के महल बना कर दिये जाओ तुम सुक मेरी इक्षा है प्रभू मैं आपको भूल जाओंगा भगवान बोले ना मैं तुम्हें धन दिया हूँ तो अपनी कृपा देता हूँ कि तुम मुझे कभी भूलोगे नहीं सुदामा ने कभी यह नहीं कहा कि यह मेरा आप भी कभी यह मत कहो कि यह मेरा यही है समर्पण केवल कहना नहीं है कहना नहीं देखो कहने से तो आप लोगों से लोग पूछते कैसे हो आप मजे में है जबकी होते मजे में नहीं यह पर कह देते हूँ तो यह कहना नहीं है भगवान सिक कहना नहीं है कि प्रभु सब आपका है मानना है कि प्रभु सब आपका है एक होता है कहना एक होता है मानना तो आप कहने वाले बनोगे कि मानने वाले क्या बनोगे कहो मत कि प्रभु ये आपका है मान लो दिल से दिखो कहना भी दो तरह का होता दो तरह का होता एक सामान्य व्यवहार में यादमी कहती सब बढ़िया तो व्यवहार में हम तो कहते हैं व्यवहार में भी ये मेंसन कर लो की प्रभु सबाब का अंदर प्लस बाहर यही सबाब और मेरा कौन मेरे तो गिर्धर गोपाल केवल भगवान मेरे हैं इतना कनेक्ट हो जाओ भगवान से कि जब जब आप कहो कि मेरे तो गिर्धर गोपाल हर छोड़ी छोड़ी देर में बोलते रहा करो हे नाच म में आपको कभी भूलू नहीं और मेरे तो गिर्धर गोपाल मेरे तो गिर्धर गोपाल हेश्याम सुंदर हेश्यमन नायरण में आपको कभी भूलू नहीं बस ये कहते रहो और भगवान को याद करते रहो और काम सारे करो काम नहीं छोड़ना कि आप जी काम छोड़के बैठ जाए काम ये दारसनरुद्ध काम करता है न सारे सारे काम कीजिए जिम्मदारिया मा भूलिये काम ना भूलिये काम करते रहो नाम चत्रे मों यही है शरणागती इसी को बोलते हमारे उस्तरी शंप्रदाय में कैंकर्य सेवा कैंकर्य समझते है कि सेवा समर्पण प्रियभक्तों भगवान आप सब पर क्रिपा तो बनाए ही है जब सुगदे भगवान का जनम हुआ तो जनम लेते ही वो चल पड़े सन्यास लेने के लिए पिता ने रोका कोई उनके अंदर कामना नहीं निसकाम ऐसे शुगदे भगवान जो भागवत को प्रगट करने वाले ऐसे शुगदे भगवान को हम प्रणाम करते हैं प्रिभक्तो साथी नारत जी महराज ने सूत जी महराज सौनकादी रिसियों के बीच में बैठे हैं और शौनकादी रिसि पूछ रहे हैं कछा सुनाई है देवराज इंदर भी कछा सुनने के लिए आते हैं जब शुगदे भगवान कछा सुना रहे परिक्षित को अम्रत का कलस लेकर परशुगदे भगवान इंद्र को अधिकारी नहीं समझा और कछा अम्रत नहीं सुनाया इंद्र ने तराजू बांधी भागवत जी को तौल कर देखा तो भागवत जी का पलड़ा भारी था जो भागवत सुनता है उसका पलड़ा भारी होता है ये समझुआ इसलिए आप लोग यहाँ भागवत जी की पोथी पाठ करा रहे हैं और बहुत जल्दी अगली बार फिर से 12 अप्रेल से फिर भागवत जी का पाठ है यहाँ तो आप भी अपने पूर्वजों के लिए भागवत जी का पाठ कराईएगा पोथी पाठ कराईएगा घर की सुक्सान्ती सम्रद्धी के लिए जैसे अभी 161 भक्तों ने पोथी पाठ कराया है भागवत जब आप सुनते हैं न तो उनका पलड़ा भारी होता है भगवान कहते हैं जो भागवत की कछा सुनता है भगवान उनकी व्यथा सुनते हैं इसलिए सुना करो श्री सूत जी महराज राजा परिक्षित को भागवत सुना रहे हैं एक वार नारज जी ने भी भागवत सुनी सारे तीर्थों का ब्रह्मन करने गए पर ना पश्चम को त्रमेच्छर महमाना सुनतोश कारेकम सांती कहीं नहीं मिली नारज जी को सांती बिलकुल दूर दूर तक नहीं ज्यान वैराग और भक्ति उदास्थे नारज जी सांती खोजने गए ना सत्यम नास्ति तपह सुचम दया दानम न विद्यते कहीं कुछ नहीं मिला सिवाय अधर्म के एक बात बताएं मिरी मां आज संसार में 99 परसंट लोग अधर्मी हैं बेइमान हैं तो आपको लगता है ना कि देखो तो ये बेइमान हैं गलच है फिर भी ये तरक्की कर रहा फिर भी ये बढ़ रहा उननति कर रहा हम ही इमानदार बने घूम रहे ना जो बेइमानी करके तरक्की करते हैं गलत काम करके सक्सिस्फुल होते हैं वो यहां दिखते हैं सफल इश्वर की नजर में सफल नहीं है पर जो यहां रहकर गरीबी में भी रहकर गुजारा करते हैं पर नेकी और धर्म नहीं छोड़ते वो इश्वर की नजर में सफल होते हैं जो बेईमानी करके सफल हो जाए वो यहां के लोगों की नजर में तो सफल माना जाता है। लेकिन इश्वर की नजर में भी एक सफल होता है। इश्वर भी तो अपना हिसाब करते ही होंगे ना, कि कौन भक्त सफल है। तो उनकी लिष्ट में हमारा और आपका नाम तब होगा जब हम अपने धर्म को नहीं छोड़ेंगे उन लोगों को मत देखिये जो बेईमानी करने रहे बाले करने अच्छा बताओ कह कई ने राम के साथ अच्छा किया की बुरा किया कह कई माने राम के साथ अच्छा किया या बुरा किया जोर से जोर से बनवास भेज़ दिया राम को चवदा साल के लिए राम का कोई दोस नहीं कह कई माने अच्छा किया की बुरा किया जोर से जोर से तो बताओ तो जो बात कहकई ने कही के राम बनवास चले जाओ तो राम ने बात मान ली तो कहकई की बात भरत जी ने क्यों नहीं मानी कहकई ने ये भी तो बोला भरत से तुम राजा बन जाओ क्यों नहीं मानी तो आप से मेरा सवाल है भरत जी को कहके माता की बात मान लेनी चाहिए या नहीं माननी चाहिए उत्तर दो माननी चाहिए कि नहीं माननी चाहिए नहीं माननी चाहिए माननी चाहिए भाई को बनवास बेच के राजा बन जाते भरत यदि राम के बनवास जाने पर भरत जी राजा वन जाते तो कोई बाप अपने बेटे का नाम भरत ना रखता जैसे आज तक किसी बाप ने अपनी बेटी का नाम कह कही नहीं रखा आज तक किसी बाप ने अपनी बेटी का नाम मंथरा नहीं रखा कौशिल्या नाम की स्त्रियां बहुत मिल जाएंगी सुमित्रा नाम की महिलाएं बहुत मिल जाएंगी पर आपके अडोस पडोस में खोच के देखना कोई कह कही नहीं मिलेगे क्योंकि आस तक की तिहास में किसी बाप ने अपनी बेटी का नाम तब से आज तक कहकई नाम नहीं रखा बोलो हाँ इसका मतलब यह हुआ कि भरत ने जो किया जो कहकई ने किया यदि वही काम भरत करते तो कहकई और भरत में अंतर जोर से क्या रह जाता जो बेइमानी बेइमान लोग बेइमानी करते हैं यदि हम भी बेइमानी करेंगे तो उन बेइमानों में और अनिरुद्धाचार में अंतर क्या रह जाएगा यदि आप जूट बोलते हैं और हम भी जूट बोलें तो फिर आप में हम में अंतर क्या रहेगा ये धर्ती किस पर टकी है कै कई जैसी इस्त्रियों पर या कौसिल्या जैसी इस्त्रियों पर ये धर्ती किस पर टकी है रावड जैसे लोगों के बल पर या भारत जैसे लोगों के बल पर हाँ रावण लोगों की संख्या जादा है भारत जी के सिर कितने है जोर से भारत जी के सिर एक है और रावण का सिर हाँ रावण जैसों की जन संख्या जादा है और भारत जैसों की संख्या कम है भले भारत जैसों की संख्या कम हो पर ये धर्ती रावण जैसों की संख्या पर loin नहीं भरत जैंसे एक की संख्य पर टोई है एक के बल पर की गई है इसलिए जमाना 99 list 99 प्रसेंट लोग बेईमान हो जाएं तो हो जाएं पर आप बेईमान मतो येगा क्योंकि धरती उन बैमानों के बल पर नहीं, आप जैसे कुछ अच्छे सच्छे भक्तों के बल पर ठिकी हैं। आप अपनी नेकी, आप अपना धर्म, आप अपनी इमानदारी ना छोड़ियेगा। क्या बेइमानों के कारण हम भी बेइमान हो जाएं तो क्या कहकई के कारण भरत्वी कहकई हो जाते यदि भरत्वी कहकई की तरह व्यवहार करते तो समाज में कोई बाप अपने बेटे का नाम जैसे आज तक किसी बाप ने बेटे का नाम रावर नहीं रखा किसी बाप ने अपने बेटे का नामास तक दुरियोधन नहीं रखा उसी तरव वंचित रह जाते भरत भी यदि कहकई की बात मान लेते इसलिए मेरी माँ जो आप कहती हो न के महराजी सारे लोग गलत काम कर रहे हैं हाँ करने दो सारे लोगों को बोलने तो जमाने को जूट करने तो लोगों को छलकपट इरसाद वेस्त निंदा चुगली तुम मत करो तुम से उम्मीद नहीं है अच्छा ये बताओ ये धरती मा को रावड से उम्मीद थी या भरत से अयोध्या वालों को धरती को आपको हमें किसे उम्मीद है रावड से या भरत जैसों से भरत जैसे लोगों से उम्मीद है कि तुमारी मा भले नागिन हो जाए पर बेटा नागिन का बेटा नाग नहीं होगा तुमारी मा ने लोववस अपने बेटे को बनवास भेज करके अपने जनम देने वाले बेटे को राजा बनाना चाहा पर भरत जी ने मा का ये वचन ठोकरा दिया ना मा तुम पुत्र मोह में पागल हो गई हो तुमने जो निरने लिया है वो पुत्र मोह का निरने है और मैं जो निरने लूँगा वो आने बाला भारत निरने लेगा आने बाला भारत मेरे निरने से सीखेगा भारत भी यदि कह कई मासे सहमत हो जाते तो सोचो फिर भाई भाई का कितना बड़ा दुस्मन हो जाता इसलिए मिसाल बन गए भारत जी के नहीं भाई हो तो कैसा भारत जैसा जो अपने भाई के लिए आयोध्या की सिंगासन छोड़ देता है पर अपने भाई के चर्ण नहीं छोड़ता भाई भाई का प्रेम राम और भरत की कथा सिखाती है सास्त्रों को उस नजरिये से आपने देखा नहीं, पढ़ा नहीं, समझा नहीं इसलिए सास्त्रों के मर्म को आप जानना पाए मेरी माँ, बेटों को बेए इमान ना बनाना, इमानदार बनाना ऐसा बनाना आप अपने बच्चों को, कि आपके गाउं के आपके महले के लोग कहें कि वाह भाई कोई जूट बोले तो बोले, पर ये जूट नहीं बोल सकता, मुझे विश्वास है तुम इतना विश्वास बना लो, कि लोग तुम पर विश्वास करें कि नहीं जी मैं गारंटी लेता हूं सादमी की वो ऐसा नहीं हो सकता, वो चोर नहीं हो सकता, वो बेएमान नहीं हो सकता गारंटी जैसे हम और आप गारंटी राम जी की लेते हैं कि राम जी के मन में कोई भारत जी जब कौसिल्या मा से मिलने गए कहके मा के पास आए कहके मा ने पूरा बताया कि मैंने तो तेरे लिए राजा का पद तयार रखा है फिर भरत जी कहके इसे बोलके आए कि तू मेरी मा नहीं है मैं आज से तुझे मा नहीं कहूंगा तेरे मुँँ में कीड़े क्यों नहीं पड़ गए जो तुने राम को बनवास भेज दिया फिर राम जी कौसिल्या मा से मिलने गए तो भरत जी को लग रहा था कौसिल्या मा क्या सोचींगी अच्छा सोचना भी क्या चाहिए था सामान इस्त्रियां क्या सोचती के चलो मेरी सौत का बेटा राजा बनेगा मेरे बेटे को तो बनवास भेज दिया जब भरत जी मिलने आए ना कौसिल्या मा से मा बिलकुल सुन्सान कमरे में अंधिकार से भरा मा का पक्ष भरत आ गया मा मेरा राम आ गया क्या राम मा मैं भरत हूँ भरत तू आ गया आ बेटा मा ने गले लगाया भरत जी को रोई माता कौशल्या रोई भरत जी भरत जी ने कहा मा एक बात कहूँ हाँ मा हाँ बेटा भरत कहूँ भरत जी ने कहा मा गव साला में कोई आग लगा दे और उस आग से सारी गया जलके मर जाएं तो मा गव साला में जो आग लगाएगा और उस आग से जितनी गव माता जलके मरेंगी तो जो आग लगाने वाला पापी होगा ना आप समझ रहें कि वो कितना बड़ा पाप है किसी गव साला में आग लगाना तो मा जो गव साला में आग लगाने के बाद गाय जलके मर गई और उस गाय के मरने के वाद जो उस आग लगाने वाले को जो पाप लगता है ना मा वो पाप मुझे लग जाए मा वो पाप मुझे लगे मा भरत तु ऐसा क्यों बोल रहा है मा तुम्हें ये लगता होगा ना कि मेरे कारण मेरे राम बनवास गए मेरी माने मेरे कारण भेजा मा मैं मर क्यों नहीं गया मा किसी गाउं में आग लगाने के बाद गाउं के सारे लोग बच्चे जलके मर जाए तो जो आग लगाने वाले वो पाप लगेगा ना मा वो पाप मुझे लगे मा क्योंकि मैंने राम को बनवास बेजा मा जो सैकनों ब्रामनों की हत्या कर दे सैकनों बच्चों की हत्या कर दे सैकनों इस्त्रियों की हत्या कर दे मा और उस हत्यारे कोन की हत्याएं करने का जो पाप लगेगा वो पाप मुझे लगे मा क्योंकि मैंने राम को बनवास बेजा है मा ने हिर्दया से लगाया भरत तूने ऐसा क्यों कहा मैंने कब कहा कि तूने बनवास बेजा है ये तो होनी थी भरत मा मैं राम को लेका राम गमा और भरत जी जब राम को लेने चित्रकूट की और गए सारे आयोध्या वासी सोच रहे थे के नागिन का बेटा नाग ही होगा ये दौनों मा बेटे की मिली भगत होगी लेकिन जब भरत का निरने सामने आया के ठोकरादी आयोध्या के सिंगासन को और भाई को अपनाया सारी प्रजा बोले नहीं भाई भरत जैसा ही होना चाहिए सोचिये उस युग में लिया गया एक डिसीजन आज तक उस एक निरने की सराहना दुनिया करती है याद रखिएगा कि हमारे और आपके द्वारा लिया गया कोई भी डिसीजन अच्छा या बुरा वो decision बहुत समय तक लोग याद करते हैं कि नोगने ये निरणे लिया था, ये किया था, ये सही या ये गलत इसलिए कोई भी निरणे लिया करो, सोच समझ कर निरणे लिया करो आपका एक निर्णे आपके पूरे परिवार को बना सकता है और आपका एक गलत निर्णे पूरे परिवार को मिटा सकता है पूरे अयोध्या में आज युगों बाद भी यदी भारत जी की जैजैकार होती है तो केवल भारत जी के उस एक निरने के करण के मैं राम से मिलने चित्रकूट जाऊंगा और राम को लेकर आऊंगा और चवदा साल तक भारत जी जब नहीं आए राम तो नंदिक ग्राम में वहाँ जमीन में गड़्धा खोद कर सोते रहे ये भारत जी इसलिए मैं आप लोगों से हाँ जोड़ू जो आप कहते हैं न महराजी वो बड़े बेइमान हैं बड़े जूट कपट करके धन्ना सेठ हो गए होने दो उनको होने दो उनकी धन्ना सेठी जादा दिन की नहीं है तुमारी इमानदारी जादा दिन चलेगी बेइमानी की धन्ना सेठी जादा चलती है या इमानदारी इमानदारी की नमक रोटी आओ, अच्छा चलो तुम धन्ना सेट हो गए, तुम्हें रसुल्ला पच रहा है क्या, रबडी पच रही है क्या, तुम्हारे पास रबडी की विवस्था खूब है, पर डॉक्टर ने मना कर रखा मत खाना, वो गरीब आदमी है, नमक रोटी खाने वाला, उसे कोई मना नही है क्या खूब रबडी खा सकता है, बिडम मना तो यही है, जिसके पास खाने को है, उसको डॉक्टर ने खाने देते, जिसके पास खाने को नहीं, उसे गरीबी नहीं खाने देती, ये श्वर का निरण है, विधां है, क्योंन ही समझते आप लो, नारत जी ने भक्ति ज्ञान वैराग्य को भागवस सुनवाई सनकादियों के द्वारा उनका उध्धार हुआ एक धुन्दकारी नाम का पापी अपने पिता को मारता इसलिए कहता हूँ कि सेवा करो अच्छे कारी करो मैं नहीं रहूंगा एक दिन मैं नहीं रहूंगा एक दिन लेकिन मेरे द्वारा किये गए कार्य मेरे ना रहने पर भी रहेंगे चाहे वो कार्य अच्छे हो या इंसान नहीं रहता पर इंसान की अच्छाई और बुराई रावड नहीं रहा पर रावड की बुराई रही राम कणकण में है उस रूप में राम हमारे सामने नहीं है लेकर राम की अच्छाई आज भी लोग याद करते है स्वामी विवेक अनन्द जी नहीं रहे हमारे बीच में लेकर उनकी अच्छाई आज भी है गुरु गोविंद सेह जी यह से महापुरुष हमारे बीच में नहीं रहे लेकर उनकी अच्छाई आज भी महराणा प्रताप नहीं रहे जासी किरानी नहीं रही मीरावाई नहीं रही लेकर ना रहने पर भी ये है किस रूप में है आज तक हम इनके मार्ग पर चलना चाहते हैं मैं नहीं रहूंगा एक दिन अनिरुद्धाचार भी नहीं रहेगा एक दिन लेकिन मुझे विश्वास है कि मेरे ना रहने पर भी लोग अपने बेटे को अनिरुद्धाचार जैसा ही बनाना चाहेंगे हर मा, देख लीजिएगा, हर मा, आप मेंसे अभी ऐसी कितनी मा है, जो अपने बेटे को इदास अनुरुद जैसा चाहती है, कैसा होगा, इतिहास के पन्नों में ये बात दर्ज होगी, इसलिए कहता हूँ कि सेवा है, धर्म हमारा, एक ही संकल्प और एक ही नारा, आप से भी कहता हूँ, सेवा करना सीखो, गौरी गुपाल आश्रम आओ, देखो यहाँ, यहाँ की सेवा है, देखने के लिए आज देखिये ना पूझ बागेश्वर वाले महराजी भी आए, आज यहाँ आकर उन्होंने व्रद्धमाओ का दर्सन किया, यहाँ नचेत्र की सेवा देखी, और कहा, कि दिव्य सेवा है, बड़े-बड़े संत, बड़े-बड़े महापुरुष यहाँ आकर, यहाँ की सेवाओं को सराहते हैं, कोई हसी खेल नहीं है, आप लोगों से प्रार्थना हैं, कि आप इन सेवाओं से, जैसे गिलहरी ने, बालू के कुछ कन डाल करके, राम सेतु में अपना योगदान दिया, गौरी गौपाल आस्त्रम में चाहे व्रद्धमाओं की सेवा हो, अन्चेत्र की सेवा हो, अखंड रसोई की सेवा हो, इन माओं के लिए अपने हाथ बढ़ाईएगा, इन माओं का सहारा बनियेगा, इन व्रद्धमाओं की सेवा से जुडियेगा, गौरी गौपाल आस्त्रम में आप मैसे कितने लोगों ने व्रद्धमाओं का दर्शन किया है, जो बेटे अपने माओं आपको घर से निकाल देते जो बेटे अपने मा की सेवा नहीं करते, ऐसी माओं गौरी गौपाल आश्रम में रहती हैं, इन माओं के लिए एक आस्त्रम बन रहा है गौरी गौपाल आश्रम, ये 275 माओं है और ये आस्त्रम और बन रहा है, जहां पर 1000 व्रद्धमाओं आ रह सकेंगी, आप भी इन सीमेंट का सहयोग कीजिए आप नमाओं के लिए एक दिन के भोजन की सेवा कीजिए साम का दूध माताओं के लिए आप अपने और से दे सकते हैं कि आज का दूध की सेवा हमारी नास्ते की सेवा हमारी भोजन की सेवा हमारी गौरी गोपालास्त्रम में यह देखिया हमारी व और यहां आकर हमारी माओं का अश्रवाद यह संत लेते हैं और इन माओं की दुआएं लेते हैं आज हम आपका परचे माँ से कराएंगे मैया कहां से आई हो मेरी माँ कानपुर कितने बेटे हैं मैं आपके एक बेटा है तो आपका बेटा एक है तो आप यहाँ गौरी गौपाल आश्रम में रहती हो मैं अक्यों आपको पसंद नहीं करता लड़का बहु पसंद नहीं करते हैं हम अलग बनाते खाते तो लड़का बहु किसे पसंद करते हैं अपने बच्चों को पसंद करते हैं अच्छा पर मा तो अपने बच्चों को पसंद करती हैं पर बच्चे अपने मावापको पसंद नहीं करते हैं हां वो अपने बच्चों को पसंद करते हैं वो यह भूल गए कि हमारे बच्चे बड क्या कहते है मैया तुम्हें कहीं ठिकाना नहीं है तुम चली जाओ तुम्हें कहीं मौत नहीं है तुम मर जाओ ऐसा बोलते है कि तुम मर जाओ कौन बोलता है ऐसा बेटा बेटा बोलता कि तुम्हें मौत नहीं हा रही है तुम मर जाओ यह कहीं चली जाओ कहीं चली जाओ यहां मत रहो यहां मत रहो तो बहु ने नहीं सपोर्ट किया के नहीं बहु तो ही कारण है कारण बहु तो पोता पोती आपके तो बड़े होंगे हाँ सब बड़े हैं सब तो पोता कितने हैं आपके बेटे का बेटा तो वो भी मेरे बरावर होगा 32 साल का है उसकी भी साधी हो चुकी है तो वो नहीं रख सकता अपनी दादी को तो पोते ने साधी में आपको बुलाया नहीं अच्छा देखो जड़ा पोते की साधी होगी इस पोताई देखियो पोता इनका मेरे बरावर है लगभग मैं 33 साल का हुँ पोता इनका 32 साल का एक साल छोटा है तो अब यह दास वनिड़ो मैया के पोते की उमर का उमर मतला लगभग तो ही ना उमर का है यदि हम 275 मां की सेवा कर सकते हैं तो वो पोता पनी सगी दादी की सेवा तो करी सकता था न, क्यों नहीं किया ये सवाल, tirar उससे पूछा जाना चाहिए, कभी मैया फॉन नहीं बेटा का?, कभी नहीं, या तीन साल सामध तीन महीन होगे, तीसरे महीना, यहां गोरीगो पालाश्तर में तीन साल तीन महिना कोई तूचना नहीं आई कोई फॉर नहीं लगाते बेटा सादी विवाह में भी सोचिये कि पोता अपनी दादी को नहीं बोलाया बेटा अपनी मा को नहीं भुलाया साधी कर लिया बताए, आदमी तो दुस्मन को भी निमंतरन देता है, साधी व्याह में, लेकर नहीं बुलाया, इसलिए ये दाश अनिरुद इन माउं की पीडा को, आप बताएं आपसे, इन माउं के दर्दों को, इन माउं की पीडा को ना, सब लोग समझ भी नहीं सकते, जि बेटा जब कह दे कि तुम मर क्यों नहीं जाती इससे बड़ा मा का पमान क्या होगा फिर वो मा किस दुख में जी रही है हम और आप तुन माव का सेवा करके जितना दुख कम हो सकता है कम कर रहे हैं और मुझे विश्वास है कि आपके सहयोग से देखी इतनी बड़ी सेवा हो करके गौरी गौपाल आश्रम की सेवाओं को यहां पीएजडी की उपाधी दी कि यह वाकई सेवा यहां हो रही है एक साइलेंट मूड में विदेशी कंपनियां विदेशी चीज़ें सर्च करती हैं कि सबसे बड़िया कारिक कहां हो रहा कौन कर रहा तो अभी कुछ महिने पहले आपने देखा भी होगा गौरी गौपाल आश्रम की सेवाओं को अमेरिका ने सराहा और अमेरिका की उनिवर माईया आप यहां रहती हो हमारी तरफ से आपको कई तकलीव तो नहीं होती कोई अब हमसे खुश हैं हमें बहुत कुछ हैं बेटा कुव आपकी 1,000 साल की उमर हो हमारी उमर आपको लग चाहे भीडा अपने बहुत सता हैं थे हम भूत दूपकी थें आपतो परेशान नहीं है कैं अप अपको यहां सब रहना खाना ठीक है बहुत अच्छा वेड़ा, बहुत अच्छा है, आपको यहां रहने के हमने कोई पैसे तो नहीं लिया आप से, इन माओं से एक रुपए नहीं लिया जाता, जो आप लोग सहयोग करते हो सी के बल पर इन माओं की सेवा होती है, इश्वर ने योग बनाया तो आप भी इन माओ की सेवा कीजिएगा, इन माओं की सेवाओं में आप भी गौरी गोपाल अस्तरम जो बन रहा हैं माओं के लिए, आप भी एक इईट का सहयोग, एक बोरी सीमेंट का सहयोग, एक कमरा बनवा के दे सकते हैं, कमरे की छट डलवा सकते हैं, जिस लाइक इश्वर ने, कुछ ला माँ को दूद पिलवाईएगा, तो कोई आके बोलता कि आज हमारी ओर से माँ को सवेरे नास्ते में फल बटवाईएगा, तो बस आप भी अपनी ओर से ने ब्रद्ध माँगे, ये माँ आपकी हमारी सबकी, माँ जिम्मेदारी हम सबकी, गौरी गौपाल आश्रम में केवल माँ की सेवा नहीं, यहां एक रसोई अन्य छेत्र चलता, कोई भी साथ हो संता है, सबको भरपेट भोजन मिलता है, और संतों के लिए आप भी एक दिन का अन्य छेत्र बटवाईए, ताकि इन संतों को भरपेट भर आपकी रोटी मिले, औ आप भी इन संतों को रहने के लिए एक संत निवास बनने जा रहा है, आप भी ओसंत निवास में, भूमी, दान देकर, एक गज़, दो गज़, पांच गज़, भूमी देकर, आप भी संतों की सेवा से जुड़ सकते हैं, गौरी गौपाल आश्रम में, यहां पर एक रसोई चलती है, पूरे भारत की सबसे बड़ी रसोईयों में, एक कोई भी आए, आप मैंसे कितने लोग यह जानते हैं, कि गौरी गौपाल जी की रसोईय में कोई भूखा नहीं जाता, कितने लोग इस बात के गवाह हैं, कि यहां कोई भूखा, यह बात सही है या जोटी है, हजारों लोग रोज पाते हैं कि नहीं, तो बताईए कोई शुलक लगा, सबको निह शुलक पेट वर भोजन मिल रहा है, इससे बड़ी सेवा क्या है, यह दास अनिरुद्ध समास से मांग मांग कर आपकी यह सेवा यदि कर रहा है, तो सेवा, देखो, हम मांग किसके लिए रहे हैं, सेवा के लिए, सेवा के लिए परमार्थ के कारण, यह जो कर रहे हैं, वो धर्म है, किसी हमारे देश में एक विहचू है, सुना विश्वे हिंदू, यूनिवर्सिटी है न, कासी में, पंडित स्री मदन मोहन मालवी जीने उसे बनवाया, है न, विहचू, विहचू, उसे पंडित स्री मदन मोहन मालवी जीने बनवाया था, आज से सैकणों साल पहले, कैसे बनवाया जानते हो, पूरे भारत में उन्होंने भिक्षा मांगी, एक जगा भिक्षा मांगने गए, तो एक राजा ने अपना जूता उतार के पंडित मोहन मालवी जी को मारा, जूते से, आ गया मांगने के लिए, तो उन्होंने जूता राजा का उठाया, कहां महराज, यह राजा साहब आपका जूता है, इसकी नीलामी करूंगा के राजा का जूता है, कुछ तो मिल ही जाएगा मुझे यूनिवर्सिटी के लिए, सोचिए पंडित मदन मोहन मालवी जी ने समास से देश से चंदा मांगा, भीख मांगी, कुछ ने जूता दिया, कुछ ने पैसा दिया, उस मांग मांग के इतना बड़ा यूनिवर्सिटी बनवाया, आज भारत की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटियों में एक है, लाखों ब पर उनके पाउं की धूल तो बनी सकते हैं, उनके चरण रस तो बनी सकते हैं, ऐसे महापुरुशां से कुछ प्रेरणा लेकर कुछ ऐसा कर जाओ, कि किसी के काम आ सको, मरने के बाद तो हमारा चमड़ा जूता भी नहीं बनाया जा सकता हमारी चमड़े का, तो मरने के बाद तो ये चमड़ा काम आना नहीं है जीते जी यदि हम किसी के काम आजाएं तो ये बड़ी बात है इसलिए मैं आप से निवेदन करता हूं आप भी इश्वर ने जिस लायक बनाया है हम सम्मिल के ये कारे करें उस युनिवर्सिटी में जितने लोगों ने सहोग किया आज उनको से जुड़िये आईए आप मैंसे कुछ दानवीर महापुरस्वों ने नाम पहुंचाये हैं नाम सुनते हैं पर आगे प्रवेश करें बड़ी सुन्दर पावन कथा सद्गुर्द्य भगवान के लिए बड़ी सुन्दर प्यारी कथा के साथ में सुन्दर से सेबाओं के द कर सकते हैं तो जरूर करें आईए मेरा नेवीर रहेगा आप मैं सिक्री दानवीर महापुरस्वों ने अपनी योगदान के पावन हाथ आगे बढ़ाएं आज की शनी में महंदर जी पाल लोधियाना पंजाब से आपने सभी सेबाओं के लिए 50,000 रुपे के योगदान दि देवी जी आपने इन सभी सेबाओं के फरीदावास से एक लाग 30,000 रुपे के योगदान दिया एक बार जोड़दार तालिया है मुन्नी देवी जी के लिए जिरों ने अपने आपको जोड़ा है आई आप यही निविदन रहेगा कि आप भी अपने योगदान के पावन ह हाथों से करतो है पनी की प्राप्ति करें जो लोग यहां है और अपना सुन्दर सा भावल यह बैठें सेबाओं जोड़ना चाहते हैं उनके लिए काउंटर यहां भी लगाए और आश्रम में लगाए आप वहां जाकर कि अपने योगदान के हाथ आगे बढ़ातो है अपन अपने नाम तो अमर करें ही अपने साथ में अपनी आनिवाली भावी पीडियों को भी पुने से जोड़ कर जाएं आई चलते सेस्कता क्यों एक बार पुन हां तो रहा हात उठाकर बड़े भाव से मेरे साथ बोलेंगे राधेर बोलिये गौरी गोपाल भगवान ने किये प्रियभक्तो श्री गौकर्ण जी ने अपने भाई धुंदकारी को भागवस्वना करुण का उध्धार किया सनकादियों के मध्य भगवान प्रगठ हुए गौकर्ण जी को भगवान ने हिर्दय से लगाया उनका उध्धार हुगा दूसरी बार भागवस्वनाई सनकादियों के मध्य भगवान प्रगठ हुए और कीर्टन करते हुए सब भगवध्धाम को चले गए श्रोता बक्ता का निरूपण है भागवस्जी में जन्माध्यस्वयतोन्वयाधितर्तस चार्थे स्वभिग्यास्वरात् तेने ब्रह्माहिर्दाय आदिकवय मोहियंतियत्सूरया ते जोवारी मृदाम यधा विनिमयो यत्रत्रिसर गोम्रिशा धामना स्वेन सदा निरस्त कुहकं सत्यंपरंधी मैं सत्य स्वरूप प्रमात्मा को हम ध्यान करते हैं धारन करते हैं हिर्दय में माता कुंती नी भगवान से दुख मांगा, भगवान ने अपने आपको दिया भीश्व पितामा की सद्गती हुई, राजा परिक्षित जी को साथ दिन में मरने का श्राप लगा, तो जिसे साथ दिन में मरना हो, उसे क्या करना चाहिए, शुकताल में राजा परिक्षित जी शुकदे भगवान से ये सवाल किया है शुकदे भगवान ने कहा भगवत चिन्तन करना चाहिए राजा परिक्षी जिने शुकदे भगवान का पूझन करके ये सवाल किया Elijah चिन्तन में डूब गए हैं आगे की चर्चापुन हकल हम सुनेंगे साम को साथ वजे प्रशनोत्त्री होगी जिन्हें प्रशनोत्त्री में जुड़ना है साथ वजे साम को आज प्रशनोत्त्री होगी साथ वजे आईए अब आप लोग अपना मोबायल पर्स सोना चांदी कृप्या इन चीजों का ध्यान रखें भीड में कोई चोर ना मोबायल चैन उतार लें इसलिए स्वाना चांदी पहन के धाम में विलकुल मत आओ हाँ मैया अभी मिलेंगे आईए अवा आर्थी उतार लेते हैं फिर आप सबका दर्शन आगे की चर्चा कल श्रीमन नारायन चर्णव सर्णंद्रबद्दी श्रीमते नारायन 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 मैं बसाकर तेरी मूरती उतारूं मैं गिर्धर तेरी आरती मन मैं बसाकर तेरी मूरती उतारूं मैं गिर्धर तेरी आरती मन मैं बसाकर तेरी मूरती उतारूं मैं गिर्धर तेरी आरती मन मैं बसाकर तेरी मूरती उतारूं मैं गिर्धर तेरी आरती करूना करो कश्च हरो ग्यान दो भगवन भव मैं फसी नाव मेरी तार दो भगवन करूना करो कश्च हरो ग्यान दो भगवन आव मैं बसी नाव मेरी तार दो भगवन दर्द की दवा तो मेरे पास है दर्द की दवा तो मेरे पास है हाँ जिंदगी दया की कभी ख मांगती मन मैं बसाकर तेरी मूरती उतारूं मैं गिर्धर तेरी आरती हाँ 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 मामु तुछ से क्या मैं यही सोचूं भगवन जिंदगी जब तेरे नाम कर दी अरपड़ सब कुछ तेरा कुछ नहीं मेरा सब कुछ तेरा कुछ नहीं मेरा चिंता है तुझ को ब्रभु संसार की पन मैं बसाकर तेरी मूरती उतारूं मैं गिर्धर तेरी आरती जिसने तेरा नाम में लिया उसके जागे भाग सोते हुए जीवन से अब तो प्राण जाग जिसने तेरा नाम लिया उसके जागे भाग सोते हुए जीवन से अब तो प्राण जाग कम है जिंदगी कर लो बंददगी कम है जिर्दगी कर लो बंदगी प्रहु का हाथ हो तो मौत भी न मारती पन में बसा कर तेरी मोरती ओ तहरू में गिर्धर तेरी आरती वेद तेरी महिमा गाएं संत करें ध्यान नारत गुण गान करें छेडवीणतार भक्त तेरी द्वार करते हैं पुकार तेरी आरती ओ तो में गान करें छेडवीणतार भक्त तेरे गार करते हैं पुकाहा तासवनी रुठ तेरी गार यारती मन में बसा कर तेरी मोरती ओ तहरू में गिर्धर तेरी आरती मन में बसा कर तेरी मोरती ओ कहरू में गिर्धर तेरी आरती में खरता तेरी ओ तेरी ओ तेरी आरती ओड़ा तेरी ओ तो में गान कर तो में गारती नहीं है आपनें अपर आप रंडे संदी नामने फिर इंट다면 था रहा है। टुरोर रम्हाल्योर रिश्नोर करसे दास्ते सब्सक्क्राइब प्रोर साचाल वार अप्रोर क्रमा दस्माइ भी टूस्माइ हरी राप, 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 हरी दुष्णा हारे हारे है डडगण बन्जीवाले को खुल के राजा हमेरी यक्या गरस रही अब को आजा नगन बन जीवाले गो खुल के राजा हमेरी लकिया तरस रही अब तो आजा अजग लाल तरस रहे ना अजगो बाल तरस रहे ना बरस रहे ना बरस रहे ना प्रस रहे नौ तकर दिलार घरिक प्रस म्हांग है लोगनी जगना माद देवाषटोन ना ports दो दंगनai सरा आप अैंधयों है अ Een कलेंवे हरें मत जिन भान मत जो जो जाना कलें को नेना अच्छंद्र पूर्पे जाद्याहा चंतिवाहा हर्यों में गदिंगायव धिम्हे पक्रलुंदा यदि में अधिम्हे तन्द प्रजोड़ाद शेवंधिकामकल जंपकबाद लाव्जरब नांग जाथ कर विल रसाल बस्पैवल प्रवाल तुलसेदा मंदरेवे थाम पूझे आमि ज़कदीश्वर में प्रसीदा नाना सबस्पाणिय दाकाल बद्मानी जाबस्पाणला मयादत ग्रहन परमेशरा सेकरान परसोरत मायन महां जिन भक्तों को मिलना है यहां से आजाईए और एक-एक से मिलिएगा जिनको मिलने के बाद भी और विक्षा हो तो अंदर गौरी गौपाल आश्रम में फिर मिलेंगे जिनको भी मिलना हुआ सुनने वालो कथा को देता यहीं बिराम कल फिर हम सुनवाएंगे लेकर कृष्ण का नाम जै जै श्री कृष्णा